स्टार्ट कर रहे हैं। आज अपने क्लास नंबर फाइव पर आ गए और धीरे धीरे अपने आ, एक कॉन्फिडेंस भी बिल्ट हो रहा होगा आपको सम्स करते करते। ऑब्वियस सा बात है कि आ, सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस से ही आप चीज़ों को ज़्यादा कंट्रोल कर पाएंगे। यहाँ पर अब हम लोग सम्स की तरफ आगे बढ़ते हैं। लास्ट क्लास जो मैंने होमवर्क दिया था वहाँ पर आ जाते हैं। तो लास्ट क्लास होमवर्क था आपका question number thirteen and question number fourteen was the homework of the last class. So वही से स्टार्ट कर रहे हैं आज का क्लास। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, balance sheet of New Light Limited for the year ended thirty first March X one and X zero, यानी कि ट्वेंटी एट ट्वेंटी वन का दिया हुआ आर एज फॉलोज। यहाँ पर आप देखिएगा, सबसे पहले यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात हमेशा हर समय में बोलते हैं, इस बार जरूर वो काम करेगा। ये जो आपको दिख रहा है थर्टी फर्स्ट मार्च टू थाउजेंड टेन या ट्वेंटी एंड ट्वेंटी वन, इस बार उल्टा है, प्रीवियस ईयर पहले है, करंट ईयर बाद में। नॉर्मली क्या होता है, करंट ईयर पहले होता है और प्रीवियस ईयर बाद में होता है। यहाँ पर रिवर्स आपको देखने को मिल रहा है। तो यही चीज़ नोटिस करना होता है, एग्जाम में इस तरह का ट्विस्ट होता है। प्रैक्टिकली ऐसा नहीं होता है, प्रैक्टिकली हमेशा प्रेजेंट ईयर पहले होगा और प्रीसीडिंग ईयर बाद में होगा, जो फॉर्मेट है। तो ये पता नहीं इंस्टीट्यूट को क्या मज़ा आता है आप लोगों के साथ ये खेल खेलने में। आ, भाई आपको टैलेंट चेक करना है ना, आप धोखा दे रहे हैं, तो ये तो धोखा वाली बात हो गई। नॉर्मली यूज टू यदि बच्चा हो जाए तो ये बोलते हैं, उन लोगों का कहना है कि हम ब्रेन अटेंशन देखना चाहते हैं, बच्चा लोग डेट पे ध्यान देता है या नहीं होता दे रहे हैं, वो चीज़ को लोग चेक करते हैं। जैसा मैंने कहा कि बैलेंस शीट के आइटम्स को ज़्यादा ध्यान देके कोई फ़ायदा नहीं है। और दूसरा नोट्स टू अकाउंट्स बाद में चेक करेंगे, सीधा आएंगे एडिशनल इन्फॉर्मेशन में। यहाँ पे लिखा हुआ है पहला, the company sold one property plant and equipment for rupees one lakh, the cost of which was rupees दो lakh and the depreciation provided on it was eighty thousand. आपके लिए जनरल एंट्रीज के हेल्प से ये करना चाहिए, जैसा मैंने बताया है, फिर भी मैं आपके लिए जनरल एंट्रीज बोल बोल के कर दूंगा, ठीक है। यहाँ पर जैसा बोल रहा है वो देख लीजिए। पहला बोल रहा है यहाँ पर sold one property plant and equipment for one lakh, एक लाख में तो बेचे हैं। The cost of which was two lakhs and cost मतलब ओरिजिनल कॉस्ट बोल रहा है, and the depreciation provided on it was eighty thousand, इसके ऊपर डेप्रिसिएशन चार्ज हो चुका है एटी थाउजेंड का। तो इसका मतलब है कि उसका बुक वैल्यू था वन लाख ट्वेंटी एंड वन लाख ट्वेंटी का चीज़ आपने एक लाख में बेच दिया, तो बैंक एसेट्स इंक्रीज हो गया एक लाख से, पीएनएल डेबिट हो गया ट्वेंटी थाउजेंड से, और आपका एसेट्स डिक्रीज हो जाएगा वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड से। तो आप यदि जनरल एंट्रीज की बात करें तो यहाँ पे बहुत आसानी से जनरल एंट्रीज हो जाएगा। आप जनरल एंट्रीज पर आ जाइए फटाफट से, आपके लिए जनरल एंट्रीज मैं कर दे रहा हूँ। और जनरल एंट्रीज कर लेने के बाद आपके लिए चीज़ ज़्यादा सिंपल हो जाएगा, लिख के कर दे रहा हूँ अभी भी। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, ये आपका वर्किंग्स हो रहा है, ये आपके लिए मैं सीधा बोल रहा हूँ कि ये अपने वर्किंग्स कर रहे हैं, ये कोई अपने एग्जाम में करने की जरूरत नहीं है। यदि दिमाग चल रहा है तो वो तो हो गया वहीं पर, बट फिर भी सिंस आप प्रैक्टिस करोगे, बाद में एग्जाम में मत करना, अभी तो लिख के कर लो। तो पहला एंट्री होने वाला है बैंक डेबिटेड। बैंक डेबिटेड होगा एक लाख रुपए से। पीएनएल डेबिट वो हो जाएगा आपका ट्वेंटी थाउजेंड से। एंड टू एसेट्स का जो नाम है वो लिख दीजिए, प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट ही लेके काम चला रहे हैं, यानी कि इन्होंने बाइफर्केशन नहीं दिया है, टोटल एसेट्स को एक साथ रखा है, तो अपने भी वही लिखेंगे P P E one lakh twenty thousand. देखो ओरिजिनल कॉस्ट बुक्स में तो कैरी हो नहीं रहा है, आ, यहाँ पे प्रोविजन मेथड भी नहीं है, जबकि प्रैक्टिकल लाइफ में होता है तो अपने उसकी बात नहीं कर रहे, अभी जो है वो है उसी को कर रहे हैं। पहला नंबर एडजस्टमेंट हो गया। सेकेंड नंबर एडजस्टमेंट क्या है वो पढ़ते हैं। सेकेंड नंबर एडजस्टमेंट बोल रहे हैं the company also decided to write off another items of property, plant and equipment costing 56,000 on which depreciation amount is 40,000 has been provided. तो यहाँ पर क्या बोल रहा है कि कंपनी ने ये डिसाइड किया कि जो इक्विपमेंट है, प्लांट प्रॉपर्टी एंड इक्विपमेंट 56,000 का है और जिसके ऊपर ऑलरेडी डेप्रिसिएशन चार्ज हो चुका है 40,000, तो उसका मतलब बुक वैल्यू हो गया आपका 16,000 एंड उसका डिसीजन हो गया कि उसको राइट ऑफ कर देना है। तो कंपनी ने राइट ऑफ कर लिया होगा क्योंकि बैलेंस शीट तो बन चुका है सब कुछ, तो कंपनी ने यदि राइट ऑफ कर लिया है तो 16,000 से राइट ऑफ किया गया, तो उसे कहाँ राइट ऑफ किया गया होगा, पीएनएल में बेचा नहीं गया, राइट ऑफ किया गया, तो एक एंट्री और आएगा, ये पहला के लिए आया, this is for first one, and अभी सेकेंड वन के लिए आएगा, तो सेकेंड वन के लिए क्या आएगा, तो एंट्री होगा आपका PNL debit, profit and loss account debit हो जाएगा, ये 16,000 से होगा और पीपीई 16,000 से आपका पीपीई कम होगा, तो profit and loss account debited to property plant and equipment 16,000 से ये एंट्री हो जाएगी। तो एडजस्टमेंट नंबर 2 भी हो गया आपका। अभी हम लोग एडजस्टमेंट नंबर 3 पर आएँगे। 3 क्या बोल रहा है वो देख लीजिए। Depreciation on property plant and equipments provided 3,60,000, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपको डेप्रिसिएशन प्रोवाइड करना है 3,60,000 रुपए कर चुके हैं, सो इसका एंट्री हो गया depreciation account debited to पीपीई, तो तीसरा नंबर हो जाएगा डेप्रिसिएशन, अल्टीमेटली पीएनएल में जाता है, तो आप चाहें तो डेप्रिसिएशन अकाउंट लिखें या प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट लिखें, मीनिंग सेम है। एंड पीपीई आप क्रेडिट करोगे और अमाउंट जो हो जाएगा वो डेप्रिसिएशन के अमाउंट से है वो थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड, तो तीन लाख साठ हज़ार से आप ये एंट्री करोगे, three six zero and triple zero, तीन लाख साठ हज़ार से ये एंट्री करोगे, तो ये तीसरा नंबर एंट्री हो गया फॉर डेप्रिसिएशन। इतना इजी है ये। नंबर फोर, नंबर फोर क्या बोल रहा है वो देखिए। नंबर फोर बोल रहा है company sold some investment at a profit of forty thousand. भाई कुछ बेचा, कितना बेचा ये नहीं बता रहा, बट प्रॉफिट कितना कमाया ये बोल रहा फोर्टी थाउजेंड। तो अपने को ऊपर में जाकर इंफॉर्मेशन ढूंढना पड़ेगा कि कितना इन्वेस्टमेंट बिका। इन्वेस्टमेंट चेक करेंगे, इन्वेस्टमेंट तो यहाँ पर आपको नॉन करंट इन्वेस्टमेंट दिखाई दे रहा है और ये है फोर लैक्स और ये थ्री ट्वेंटी, यानी पहले चार लाख था अभी तीन बीस है। ध्यान दीजिएगा डेट का यहाँ पे इंटरचेंज है ना, पहले वाला ओल्ड ईयर का है, पास्ट ईयर का है और ये करंट ईयर का है। तो यहाँ पर आपका जो इन्वेस्टमेंट है वो पहले चार लाख था अभी तीन बीस है, तो इसका मतलब है ड्यूरिंग the year eighty thousand का इन्वेस्टमेंट बिका है। एटी थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट आपने चालीस हज़ार प्रॉफिट लेकर बेचा है, तो जनरल एंट्रीज क्या हो जाएगा, तो नंबर फोर के लिए जनरल एंट्रीज होगा, नंबर फोर के लिए आपका जनरल एंट्रीज होगा बैंक अकाउंट डेबिटेड एक लाख बीस हजार टू इन्वेस्टमेंट, आपके पास एटी थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट गया, एंड टू क्या हो जाएगा आपका, तो टू हो जाएगा आपका पीएनएल, जो इन्वेस्टमेंट के ऊपर प्रॉफिट आया उसके लिए ये फोर्टी थाउजेंड। ठीक है, तो ये bank account debited to investment to PNL, ये एंट्री हो गया आपका, that is for sale of investment at a profit of forty thousand, वो प्रॉफिट पीएनएल में गया होगा। नंबर फोर होने के बाद नंबर फाइव एडजस्टमेंट पर आएंगे। नंबर फाइव क्या बोल रहे हैं, चलिए देखते हैं फटाफट से नंबर फाइव की कहानी।
आपकी जुबानी debentures and preference shares capital redeemed at five percent prepare. Debentures को भी फाइव परसेंट प्रीमियम पे रिडीम किया गया एंड प्रेफरेंस शेयर्स को भी फाइव परसेंट प्रीमियम पे रिडीम किया गया, बट ये नहीं बोला कि कितना रिडीम्ड हुआ। तभी अपने को ना ये देखना पड़ेगा notes to accounts, notes to accounts में आपको प्रेफरेंस शेयर्स दिखाई दे रहा है। Initially it was four lakhs, now it is two lakh twenty, two lakh eighty thousand, so one lakh twenty thousand का प्रेफरेंस शेयर्स रिडीम्ड हो गया। तो एक लाख बीस हजार का प्रेफरेंस शेयर्स पाँच परसेंट पे रिडीम्ड हुआ, तो फिफ्थ नंबर के लिए एंट्री क्या आएगा, तो नंबर फाइव के लिए जनरल एंट्रीज हो जाएगा आपका preference share capital debit, preference share capital account debit, एक लाख बीस हजार से डेबिट करोगे। प्रीमियम ऑन रिडेम्पशन जो है वो कहीं ना कहीं पीएल से एडजस्ट हुआ होगा या तो जनरल रिजर्व से एडजस्ट हुआ होगा, तो अभी ये तो पता नहीं, आगे पढ़ के समझ में आएगा। तो प्रीमियम अकाउंट को ही रखते हैं, प्रीमियम ऑन रिडेम्पशन डेबिट। ये आगे चल के पता चलेगा कि कहाँ से एडजस्ट हुआ। फाइव परसेंट ऑफ एक लाख बीस हजार is equal to six thousand and to bank आपका फाइनेंसिंग एक्टिविटीज में one lakh twenty six thousand cash outflow हो गया आपको प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को पे करने के लिए। तो दिस वाज नंबर फाइव। अभी नंबर सिक्स पर आएंगे। नंबर सिक्स क्या बोल रहे हैं वो देख लेते हैं। नहीं, नंबर फाइव में अभी और है एक बात, वो डिवेंचर्स के लिए भी रिडीम्ड हुआ, तो डिवेंचर्स का अमाउंट कितना है आपको देखना पड़ेगा। तो यहाँ पर डिवेंचर्स भी आपका फोर लैक्स था, चेक करिए डिवेंचर्स भी फोर लैक्स था और अभी डिवेंचर्स टू एटी हो गया, तो डिवेंचर्स भी वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड का डिवेंचर्स रिडीम्ड हुआ। तो वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड का डिवेंचर्स रिडीम्ड हुआ, तो एंट्री आपका आएगा डिवेंचर्स अकाउंट डेबिटेड। आप डिवेंचर्स को डेबिट करोगे, डिवेंचर्स अकाउंट डेबिटेड एक लाख बीस हजार, और प्रीमियम ऑन रिडेम्पशन वो सेम डेबिट होगा। अभी ये नहीं पता कि इसे कहाँ से एडजस्ट हुआ है, कुछ नहीं बोला हुआ रहेगा, तो अपने यही मानेंगे कि पीएल से एडजस्ट हुआ है। तो premium on redemption account debited six thousand and to bank one twenty six. Exam में ये सारे चीज़ एक मिनट के अंदर हो जाने चाहिए, लिखना नहीं है एग्जाम में, बट दिमाग में तो ये चीज़ एक मिनट के अंदर होना चाहिए। सॉल्यूशन आप ये नहीं पूछ सकते कि सर तो एक सम्स को करने में एक घंटा लगाए तो हम लोग कितना देर में करेंगे, बिल्कुल इस तरह का कोई कंपैरिजन नहीं होता है। ये सारा चीज़ मैं लिख के आपको समझने के लिए, आपके नोट्स बनवाने के लिए इतना टाइम लगा रहा हूँ, लेकिन जब आप एक्सपर्ट हो जाएंगे तो you can do, you can do, uh, within a minute. ये सारा चीज़ पढ़, पढ़ के फटाफट फटाफट वो ये होगा, ये होगा, ये होगा, ऐसे कंक्लूजन करना पड़ेगा। एक्सपर्ट लेवल नॉलेज रिक्वायर्ड। ऐसा नहीं है कि नहीं मैं तो स्टूडेंट हूँ, बच्चे की जान लोगे क्या, इस तरह का बात बोलकर आप अपने आप को डिफेंस में, मतलब डिफेंस नहीं कर सकते हो, वो राइट वे नहीं है। नंबर फाइव हो गया, नंबर सिक्स पर आएंगे और नंबर सिक्स क्या है उसकी बात करते हैं। तो नंबर सिक्स एडजस्टमेंट पे आइए। नंबर सिक्स बोल रहा है कि company decided to value inventory at cost. Company ने डिसीजन लिया कि वो इन्वेंट्री का वैल्यूएशन एट कॉस्ट करेगा, whereas previously the practice was to value inventory at cost less 10%. Company पहले क्या करती थी, इन्वेंट्री का वैल्यूएशन 10% कम करके दिखाती थी, यानी इन्वेंट्री यदि एक लाख का होता था तो नब्बे हज़ार दिखाती थी, दो लाख का होने से एक अस्सी दिखाती थी, दस लाख का होने से नौ लाख दिखाती थी। The inventory according to book on thirty first March 2010 was दो लाख सोलह हज़ार, तो डेफिनेटली ये 90% रिप्रेजेंट कर रहा है, तो इसका हम लोग 100% में कन्वर्जन करेंगे। सो दो लाख सोलह हज़ार is representing 90%, so divided by 90 multiplied by 100 कर दो ना, दो लाख सोलह हज़ार डिवाइडेड बाई 90 तो दो लाख चालीस हज़ार आ गया, यानी 24,000 का फर्क है, आपका ओपनिंग इन्वेंट्री कम है। The inventory on thirty first March X one was correctly valued at तीन लाख, मैंने मतलब क्लोजिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट लास्ट ईयर का इन्वेंट्री तो गलत है, that was showing at 90%, so उसको 100% पे लाना पड़ेगा। इसका इम्पैक्ट जो गिरेगा वो, वो चेंजेस इन वर्किंग कैपिटल पे गिरने वाला है, क्योंकि वो इन्वेंट्री में जो चेंजेस होता है that were recorded in operating activities, और ऑपरेटिंग एक्टिविटीज में इन्वेंट्री को जब कंपेयर करेंगे तो उसका इफेक्ट आएगा। डेफिनेटली यदि आपको इन्वेंट्री को चेक चेंज करेंगे तो साथ में पीएल बैलेंस को भी चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि यदि लास्ट ईयर का क्लोजिंग इन्वेंट्री वाज अंडर स्टेटेड तो डेफिनेटली लास्ट ईयर का जो पीएल बैलेंस है वो भी अंडर स्टेटेड है, तो आपको पीएल को भी बढ़ाना पड़ेगा। इन्वेंट्री कम है तो इन्वेंट्री को भी बढ़ाना पड़ेगा। इन्वेंट्री को बढ़ाने के लिए इन्वेंट्री को डेबिट करेंगे और पीएल को बढ़ाने के लिए, प्रॉफिट को बढ़ाने के लिए पीएल को क्रेडिट करेंगे। सो एंट्री हो गया इन्वेंट्री डेबिटेड, ठीक है, और आपका पीएल जो है वो क्रेडिटेड, तो ये इसका इम्पैक्ट आएगा। Prepare cash flow statement as per revise accounting standard 3 by indirect method. तो सब चीज़ हो गया, आपने तो सारा डिस्कशन किए हैं। आ, लास्ट वाला एंट्री भी लिख लेते हैं। लास्ट वाला एंट्री होगा नंबर 6, इन्वेंट्री डेबिटेड 24,000 टू पीएनएल 24,000, ठीक है। तो ये आपका सारा एडजस्टमेंट हो गया। अभी अपने को केवल फॉर्मेट ड्रॉ कर लेना है एंड सम्स स्टार्ट करना है। देखो सम्स ये सब 20 मार्क्स के लिए सम है जब एग्जाम में आएगा। जनरली आजकल इतना बड़ा पूछता नहीं है, बट फिर भी आपको आना तो चाहिए ही ना। तो लिखेंगे इन द बुक्स ऑफ, मैंने Cash Flow Statement का फॉर्मेट ड्रॉ कर लीजिए। तो ये हो गया आपका, अब सॉल्यूशन बनने जा रहा है। सबसे पहले आप ना बड़ा सा इस बार बनाएंगे क्योंकि हमें दो पेज तो मिनिमम चाहिए होगा। तो सबसे पहले फॉर्मेट ड्रॉ कर लीजिए।
एक पेज में तो अपने इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़, ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ ही दिखाने वाले हैं और दूसरे पेज में अपने दिखाने वाले हैं इन्वेस्टिंग एंड फाइनेंसिंग। चलिए, तो यहाँ पर अब अपने हेडिंग डाल देंगे Cash Flow Statement, ठीक है, Cash Flow Statement for the year ended 31st March X1, indirect method, symbol दे दीजिए। फिगर चेक करना पड़ेगा कि थाउजेंड में है या करोड़ में है या ओपन फिगर है, एब्सोल्यूट फिगर है। तो एब्सोल्यूट फिगर है, कुछ नहीं लिखा हुआ है तो एब्सोल्यूट फिगर लेना है। हाँ जी, कुछ लिखा हुआ नहीं है तो अपने एब्सोल्यूट फिगर ही है ये। तो अपने यहाँ पर डालेंगे ए नंबर जो है अपने करने जा रहे हैं वो है आपका कैश फ्लो, क्या लिखेंगे, A number cash flow from operating activities, cash flow from operating activities, ये हो गया पहला पार्ट और यही लंबा चलेगा। दूसरा पार्ट हो गया आपका cash flow from finance, uh, investing activities, cash flow from investing activities, और तीसरा है आपका cash flow from financing activities, cash flow from financing activities.
ठीक है, सारा हो गया। सम्स स्टार्ट करना है अपने को, स्टार्ट करते हैं सीधा। तो सीधा नोट्स टू अकाउंट्स में चलते हैं, आप पकड़ पाएंगे क्या है नोट्स टू अकाउंट्स में चेंजेस और जो आपने जनरल लिखा उसका। इक्विटी शेयर्स आप देख सकते हैं नोट्स टू अकाउंट में आपका 16 लाख से 12 लाख, सॉरी 12 लाख से 16 लाख है, इधर से इधर की तरफ आ रहा है, ये ध्यान रखेंगे, इधर से इस बार इधर है, तो आपका 12 लाख से 16 लाख हो गया equity share capital. That means कि ड्यूरिंग the year 4 लाख का आपने इक्विटी शेयर्स इशू किया है। इशू का बात तो कहीं एडजस्टमेंट एडिशनल इन्फॉर्मेशन में नहीं बोला है, तो बाय डिफॉल्ट अपने को समझना पड़ेगा कि why the difference is coming. So this difference is because the shares were issued. तो आपको यहाँ पर फाइनेंसिंग एक्टिविटीज में लिखना पड़ेगा इशू ऑफ इक्विटी शेयर्स। आप फाइनेंसिंग में लिखोगे, फाइनेंसिंग में लिखोगे इशू ऑफ इक्विटी शेयर्स 4 लाख, एब्सोल्यूट फिगर है और ये सोर्स है, 4 लाख आपका सोर्स है, आपका कैश इनफ्लो हुआ है फॉर दिस। नेक्स्ट आ जाइए इक्विटी शेयर कैपिटल के बाद आपका प्रेफरेंस शेयर कैपिटल का कहानी आपको पता है, 4 लाख का था, 280 हो गया, 1.20 का रिडीम्ड हुआ है। अब यदि हम एडजस्टमेंट नहीं किए रहते तो दिमाग में सेट हो गया, तो अपने को पता है कि 1,20,000 को प्रीमियम पे रिडीम किए, 5% प्रीमियम, तो 1,26,000 पे अपने प्रेफरेंस शेयर्स को रिडीम किए हैं। तो आप यहीं पर लिखेंगे फाइनेंसिंग एक्टिविटीज में redemption of preference shares, redemption of preference shares at premium 1,26,000। ये 126 जो है ये आपका सोर्स है या एप्लीकेशन, तो एप्लीकेशन, तो आपका यहाँ पर एप्लीकेशन हो गया, ये 1,26,000 आपका क्या है, एप्लीकेशन है। इसके बाद आपका ये notes to account number 1 over, पहले नोट्स टू अकाउंट्स खत्म करते हैं, फिर आपका है जनरल रिजर्व दे, दे रहा है और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का बैलेंस दिया हुआ है। तो ये दो आप जानते ही हैं कि चेंजेस इन पीएल बैलेंस करके आपको अल्टीमेटली प्रॉफिट बिफोर टैक्स निकालना पड़ेगा। तो यहाँ पर आपका जनरल रिजर्व है and profit and loss account है, तो आपको यहाँ पर आ, निकालना पड़ेगा कि दोनों के बीच का डिफरेंस क्या है। और यहाँ पर अल्टीमेटली प्रॉफिट बिफोर टैक्स निकाल पाना तो संभव है नहीं, क्योंकि इनकम टैक्स का कोई इन्फॉर्मेशन है नहीं। तो आप क्या करेंगे ना, चेंजेस इन पीएल बैलेंस, यहाँ से भी लोग स्टार्ट करते हैं, बट फॉर्मेट का नियम तो यही कहता है कि you should prepare the Cash Flow Statement with what, profit before tax. तो यहाँ पर आपका प्रॉफिट बिफोर टैक्स तो निकालना संभव नहीं है, तो अपने आ, क्या करेंगे, वर्किंग कर लेते हैं, हर बार करते हैं तो इस बार भी करेंगे। तो यहाँ पर आप हेडिंग डाल देंगे प्रॉफिट बिफोर टैक्स का, प्रॉफिट बिफोर टैक्स, ये हेडिंग है और आप उसके अंदर में लिखेंगे changes in general reserve, changes in general reserve. अब जनरल रिजर्व के अंदर में आप चेंजेस देख सकते हैं, 6 लाख से 7,60,000 हो गया। So there was an addition 1,60,000, उसमें पॉजिटिव चेंज है तो आप लिखेंगे 1,60,000 पॉजिटिव चेंज है। उसके नीचे आप लिखेंगे changes in PL, in PL, तो पीएल के अंदर में चेंजेस कितना है वो आप देख लो। तो दिया हुआ 240 से 340 हो गया। सो देयर वाज, यहाँ पे आप देख सकते हैं, कंपेयर कर सकते हैं, 240 से 340 हो गया। So there is a positive change of 1 lakh. So 1 lakh रुपए से आपका पीएल बैलेंस जो है वो बढ़ जा रहा है। तो 1 लाख रुपए से आप पीएल बैलेंस जो बढ़ रहा है 240 से 340, तो आप यहाँ पे लिखेंगे, आ, 1 लाख रुपए। इसका मतलब है अभी तक हम लोगों ने जो इसके अंदर में डिफरेंस है उसको रिकॉग्नाइज कर लिया और यहीं छोड़कर आगे बढ़ेंगे। ऐसा नहीं है कि तुरंत कोई हड़बड़ी है कि कंक्लूजन कर ले, बट ये पता है कि ये सेक्शन हमारा हो गया, ये सेक्शन हमारा हो गया, इसका एनालिसिस हम लोग कर चुके हैं। लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स है तो अपने को 4 लाख से 280 है, तो डिवेंचर्स हमारा था तो 9% डिवेंचर्स को रिडीम किया गया था 5% प्रीमियम पे, तो वो बात आपको लिखना पड़ेगा। रिडेम्पशन ऑफ 9% फाइनेंसिंग एक्टिविटीज में आप लिखेंगे redemption of 9% debentures, redemption of 9% debentures at a premium 126000, ये भी ब्रैकेट में होगा बिकॉज इसके लिए कैश आउटफ्लो हो रहा है, इसलिए this is to be kept in bracket. तो 1,26,000 का कैश आउटफ्लो है। नेक्स्ट अपने आ जाएंगे कि अब कौन सा सेक्शन बचा हुआ है, अदर करंट लाइबिलिटीज आप देख सकते हैं। तो शुरू में डिविडेंड पेबल था 120, लास्ट में दिख रहा है नहीं है, इसका मतलब है कि आपका dividend payable during the year paid हुआ है, तो ये आपका फाइनेंसिंग एक्टिविटीज में आ जाएगा डिविडेंड पेबल। तो आप क्या है, payment of paid dividend payable, amount है आपका पेड डिविडेंड पेबल, अमाउंट है 1,20,000 का आपने डिविडेंड पेड कर दिया, तो 1,20,000 एप्लीकेशन में आ जाएगा। तो you will write here 1,20,000, 1,20,000।
ठीक है, आप देख रहे हैं डिविडेंड पेबल, तो ये हमारा हो गया सारा dividend payable, current liabilities done. अभी करंट लायबिलिटीज शुरू हो रहा है और करंट लायबिलिटीज में कुछ है क्या? <clears throat> खाली करंट लायबिलिटीज है। हमको लग रहा है ये फिगर जो करंट लायबिलिटीज यहाँ आपको दिख रहा है, इसका अमाउंट जो है ना करंट लायबिलिटीज यहाँ छपा हुआ 480 एंड 520। तो करंट लायबिलिटीज तो आप तो जानते ही अच्छी तरीके से कहाँ पर आएगा, चेंजेस इन वर्किंग कैपिटल 480 से 520 होने का मतलब है कि आपका 40,000 से 480 से 520, 40,000 से करंट लायबिलिटीज बढ़ा, तो ये सोर्स है। तो आपका जो ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ है उसमें कई सेक्शन होते हैं, आप जानते हैं अच्छी तरीके से। एक होता है प्रॉफिट बिफोर टैक्स, उसके नीचे होता है आपका heading adjustment for, adjustment for changes in, नहीं एडजस्टमेंट फॉर चेंजेस नहीं, adjustment for non cash and non operating, adjustment for non cash and non operating items. फिर एक हेडिंग होता है adjustment for, adjustment for changes in working capital, adjustment for changes in working capital. इसके अंदर में आएगा आपका adjustment for changes in working capital. तो आपका जो करंट लायबिलिटीज 480 से 520 हो रहा है ये इसके अंदर में आ जाएगा। तो आप लिखेंगे इंक्रीज इन करंट लायबिलिटीज, और अपने ये ऑपरेटिंग ही मान रहे हैं, तो इंक्रीज इन करंट लायबिलिटीज आप लिखेंगे, increase in current liabilities, in current liabilities कितने से बढ़ रहा है वो देख लीजिए, जस्ट बाई 40,000, तो 40,000 आपका सोर्स हो गया। करंट लायबिलिटीज यदि बढ़ता है तो इसे सोर्स कहते हैं, तो ये आपका सोर्स हो गया। करंट लायबिलिटीज के बाद नेक्स्ट आते हैं प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट है, इसके साथ में एडजस्टमेंट था, तो अपने बेटर होगा कि लेजर खोले, ठीक है ना। नेट कैरिंग अमाउंट ये है, तो नियम ये कहता है कि आप इसे प्रोविज़न भी दिखा रखा है तो कैसे खोलेंगे वो आप देख लीजिए। दो लेजर खुलेगा, एक होगा प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट और दूसरा खुलेगा प्रोविज़न फॉर डेप्रिसिएशन। ये क्योंकि यहाँ पर दोनों नेट करके कैरिंग अमाउंट ये दिया हुआ है, बट आपको 32 लाख से कहानी शुरू करना चाहिए। तो आप वर्किंग करेंगे, पीपीई अकाउंट बनाएंगे वर्किंग में, property plant and equipment account. तो दो लेजर बना रहे हैं, एक पीपीई अकाउंट और एक दूसरा उसी के ऊपर provision for depreciation account. Heading डाल देंगे पीपीई अकाउंट और दूसरा आपका बनेगा, ये सम जो हुआ वो स्टैंडर्ड हुआ, मतलब इसके अंदर में स्टैंडर्ड हुआ मतलब कि प्रैक्टिकल ओरिएंटेड है। प्रैक्टिकली क्या होता है कि सम्स में प्रोविजन, कंपनी कभी भी एसेट्स को आ, मतलब रिटर्न ऑन वैल्यू पे शो नहीं करती है, बुक में शो करती है, बट वो ओरिजिनल कॉस्ट के लिए अलग लेजर मेंटेन करती है और उसके ऊपर एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन का अलग से लेजर मेंटेन करती है। दोनों के लिए सेपरेट सेपरेट लेजर होता है। तो नॉर्मली अभी तक जो सम्स मिल रहा था उसमें सीधा डेप्रिसिएशन कहीं एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन दिखा ही नहीं रहा था, डायरेक्टली नेट किया हुआ था। आपको दोनों ही आना चाहिए। एग्जाम थोड़ा सा अलग अपना इनका गाना रहता है, ये अपने अलग तरीके से गाना गाते हैं स्टूडेंट को कंफ्यूज करने के लिए। अदरवाइज जो प्रैक्टिकली चलता है वही इन्हें कराना चाहिए। प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन अकाउंट। अभी आपको पता है प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट का जो ओपनिंग बैलेंस है वो आप यहाँ पे लिख दीजिए टू बैलेंस ब्रॉट डाउन, जो कि आई थिंक 32 लाख के करीब में है, 32 लाख ही है और उससे रिलेटेड डेप्रिसिएशन 920 है। तो आप ओपनिंग वाला लिख रहे हैं 32 लाख और इससे रिलेटेड डेप्रिसिएशन जो है वो 920 है। तो provision for depreciation have credit balance by balance brought down nine lakh twenty thousand, ठीक है। और 38 लैक्स है हमारा प्रॉपर्टी प्लांट, लास्ट में बैलेंस है 38 लैक्स और eleven lakh sixty thousand provision for depreciation है। तो 38 लैक्स दिखाएंगे अपने एसेट्स में बाय बैलेंस कैरिड डाउन और 38 लैक्स शो कर दीजिए जो उसका ओरिजिनल कॉस्ट है। और जो क्लोजिंग प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन का बैलेंस बता रहा है, provision for depreciation have credit balance, तो इसलिए इसे आपको टू बैलेंस सीडी करके लिखना है और उसका अमाउंट है eleven lakh sixty thousand. So you will write here eleven lakh sixty thousand, ग्यारह लाख साठ हज़ार अपने यहाँ दिखा दिए प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन अकाउंट में। इसके अलावा अब क्या है हमारा वो भी देखना है। तो बोलते हैं कि ये हो गया। अब हमें अल्टीमेटली क्या करना है, जो एडजस्टमेंट पढ़ना है उसका इफेक्ट डालना है। तो लिखा हुआ है the company sold one property plant and equipment for rupees one lakh, the cost of which was two lakhs and the depreciation provided on it was eighty thousand. इसका मतलब है थोड़ा सा जो जनरल किए थे वो भी चेंज हो जाएगा। आपका जो प्लांट एंड प्रॉपर्टी इक्विपमेंट है ओरिजिनल कॉस्ट पे मेंटेन है, तो यहाँ से एसेट जब निकलेगा तो ओरिजिनल कॉस्ट पे निकलेगा, तो आप यहाँ पे लिखेंगे बाय प्लांट डिस्पोज्ड, या आप चाहें तो प्लांट डिस्पोजल अकाउंट खोलने का तो मन है नहीं, इसीलिए सीधा बाय बैंक लिखिए। कितने में बेचे हैं वो देख लीजिए, तो एक लाख में बेचे, तो आप यहाँ पे एक लाख लिखेंगे। टोटल दो लाख ही हमें इसके क्रेडिट साइड में लिखना है। आप देख लीजिए कैसे लिख रहे हैं, बाई बैंक एक लाख, इसके ऊपर प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन एटी थाउजेंड का है तो अपने eighty thousand provision for depreciation लिख दिए, ठीक है, प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन लिख दिए एटी थाउजेंड का, और इसके ऊपर लॉस हुआ था ट्वेंटी थाउजेंड का, तो बाई पीएनएल ट्वेंटी थाउजेंड। देखो अब एडजस्टमेंट हो रहा है तो डबल इफेक्ट गिरना चाहिए, नहीं तो फिर से वो गलती हो जाएगा, टैली नहीं करेगा। तो यहाँ पर जैसे बैंक है तो ये आपका एक लाख रुपए जाएगा इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ में, sale of PPE, sale of PPE, तो आप यहाँ पे लिखेंगे sale of PPE, property plant and equipment का आपने सेल किया है, तो कितना सेल करके लिया लाए, एक लाख रुपए, तो आपका एक लाख रुपए हो गया सोर्स। और आपको अच्छी तरीके से पता है कि इसमें आपको लॉस हुआ था, तो अभी हमने इसका डबल इफेक्ट डाला, इसका एक यहाँ आया एक दूसरा वहाँ पे गया। प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन एटी थाउजेंड है, तो इसका डबल इफेक्ट क्या होगा, प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन अकाउंट में आप लिखेंगे टू पीपीई एटी थाउजेंड, जो एसेट्स बिका उसके ऊपर ये डेप्रिसिएशन हो गया एटी थाउजेंड। नेक्स्ट है आपका ये ट्वेंटी थाउजेंड, तो जो आपका लॉस हुआ है ये लॉस हमारा पीएल में चार्ज हुआ होगा, तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में आप ये ट्वेंटी थाउजेंड दिखाएंगे, तो ट्वेंटी थाउजेंड में आपका ये लॉस दिखाने के कारण प्रॉफिट क्या है, कम हुआ हुआ है, तो आपको adjustment for non cash and non operating items में लिखेंगे loss on sale of PPE, loss on sale of property plant and equipment, और इसका अमाउंट है आपका ट्वेंटी थाउजेंड।
ये पॉजिटिव होगा क्योंकि ये एड बैक करना है आपको जनरल एंट्री से। ये आया आपका सारा। तो आप देख सकते हैं कि जनरल एंट्रीज में जो हम लोगों ने यहाँ पे किया है कि बाई बैंक, तो एक इफेक्ट हुआ कि ये आपका सेलिंग, आ, सेल ऑफ पीपीई चला गया अल्टीमेटली कहाँ पर, तो बोलते हैं इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज में। प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन अकाउंट में चला गया 80,000 एंड पीएल, पीएनएल में 20,000, ये क्या हो गया होगा, ये लॉस दिखाया गया होगा, as a result of which profit कम हो गया होगा, हमें एड बैक करना पड़ेगा क्योंकि ये आइटम्स नॉन ऑपरेटिंग है, इसलिए हमने वहाँ पर ऐसा किया। ये था हमारा एडजस्टमेंट नंबर 1 का इफेक्ट। द कंपनी सोल्ड, फिर से पढ़ ले रहा हूँ कि company sold property plant and equipment for rupees 1 lakh, the cost of which was rupees 2 lakhs and the depreciation provided on it was 80,000. So this is done. अभी अपने एडजस्टमेंट नंबर 2 पढ़ेंगे। The company also decided to write off another item of property, plant and equipment costing 56,000 on which depreciation amount rupees 40,000 has been provided. तो इसका मतलब है 56,000 का एसेट जा रहा है जिसके ऊपर अभी तक एक्युमुलेटेड डेप्रिसिएशन 40 है और उसका नेट वैल्यू 16,000 है, तो 16,000 को राइट ऑफ करने का डिसीजन ले गया, वो 16,000 पीएल में गया होगा। तो पीपी में आपको लिखना पड़ेगा by provision for depreciation 40,000, by PL 16,000। देखो 56,000 का कहानी हो गया, जो 56,000 यहाँ बताया उसमें से 40,000 डेप्रिसिएशन का है। अभी इसका डबल इफेक्ट डालना पड़ेगा। प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन में आपको क्या लिखना पड़ेगा, टू पीपीई, ये वो डेप्रिसिएशन है ऑन द डिस्कार्डेड मशीन, जो मशीन डिस्कार्ड हो गया उसके ऊपर हमारा डेप्रिसिएशन का अमाउंट 40,000 है, तो अपने यहाँ पे 40,000 लिख दिए। और 16,000 जो है वो आपका किसके ऊपर होगा, तो बोलते हैं ये 16,000 जो है वो अल्टीमेटली मेरा पीएनएल में गया होगा, तो हमें वहाँ से क्या करना पड़ेगा, पीएनएल में राइट ऑफ हुआ होगा तो आपको लिखना पड़ेगा पीएनएल में non cash non operating items में 16,000 को एड बैक करना पड़ेगा। यहाँ पर आप क्या लिखेंगे, आ, PPE written off, PPE written off 16,000 का पीपीई को राइट ऑफ किया गया, इसलिए अपने क्या किए यहाँ पर एड बैक कर दिए। नेक्स्ट बात करेंगे depreciation on property plant and equipment provided 3,60,000 का, तो 3,60,000 यहाँ पर जब प्रोविजन मेथड होता है तो एंट्री होता है PL account debited to provision for depreciation, तो आपका यहाँ पर 3,60,000 का प्रोविजन करने बोल रहा है, तो आप प्रोविजन अकाउंट में जाएँगे और लिखेंगे बाई पीएल।
Three lakh sixty thousand. और बेस इसका इफेक्ट डबल इफेक्ट देना पड़ेगा, तो non cash non operating items में लिखेंगे provision for depreciation on PPE, provision for depreciation on PPE three lakh sixty thousand, three lakh sixty thousand. Next, तो अपने जहां तक कर लिए मार्क कर लेते हैं। डेप्रिसिएशन हो गया, company sold some investment at a profit of forty thousand. इसका भी हम लोग कंक्लूजन किए थे कि इन्वेस्टमेंट बेचा है, आई थिंक एटी थाउजेंड था, बेचे हैं अपने वन ट्वेंटी में। आपका जनरल किया हुआ आप देख लीजिए, इन्वेस्टमेंट जो बेचे थे ये रहा, bank debited, investment and PL credited. तो जनरल एंट्रीज ही इसका इफेक्ट है। आप बैंक में सीधा, अ, इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ में जाइए और लिखेंगे sale of investment, investing activities में लिखेंगे सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट, लेजर बनाने का जरूरत नहीं है, सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट। तो बेचे हैं वन ट्वेंटी में, तो सोर्स और चालीस हजार के इसके ऊपर प्रॉफिट हुआ। लेजर बनाते तो डबल इफेक्ट दिखता है, एक इन्वेस्टमेंट अकाउंट में लिखे, एक यहाँ पे लिखे, और जो चालीस हजार का प्रॉफिट हुआ वो एक इन्वेस्टमेंट अकाउंट में लिखे, और दूसरा फोर्टी थाउजेंड मतलब अपने कहाँ पे लिखेंगे तो फोर्टी थाउजेंड ऑपरेटिंग एक्टिविटीज में लेंगे, क्योंकि वो प्रॉफिट में इंक्लूडेड होगा, वहां से हटाना पड़ेगा। तो आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा profit on sale of investment forty thousand. Eliminate करना है, इसलिए यहाँ से क्या करना पड़ेगा, ब्रैकेट में डालना पड़ेगा। तो अपने एडजस्टमेंट नंबर, आ, फोर कर लिए, एडजस्टमेंट नंबर फाइव करेंगे, debentures and preference shares have been, uh, redeemed at five percent premium, तो ये हम लोग पहले ही कर चुके हैं, ऑलरेडी डन। अभी बच गया एडजस्टमेंट नंबर सिक्स केवल, जो कि आपको इन्वेंट्री का वैल्यूएशन करना है, और उसमें आपका एंट्री आया था इन्वेंट्री डेबिटेड, ओपनिंग इन्वेंट्री को बढ़ाना है, और आपको क्या करना है साथ में आपको पीएनएल को भी बढ़ाना है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को भी बढ़ाना है। बाकी हो गया सम्स, एडजस्टमेंट हो गया। इसके अलावा भी तो आइटम्स को पकड़ना पड़ेगा कि किसके अंदर में क्या चेंजेस है, क्योंकि अभी आपने जो किया वो सिर्फ एडजस्टमेंट का इफेक्ट डाला। अभी आपको नोट्स टू अकाउंट्स में एक एक आइटम को कंपेयर करना पड़ेगा, और साथ में आपको बैलेंस शीट के एक एक आइटम्स को कंपेयर करना पड़ेगा कि कुछ आइटम्स ऐसा है जो कि हमने एडिशनल इन्फॉर्मेशन में आ, से भी नहीं कवर हुआ, ठीक है ना। जैसे इक्विटी शेयर कैपिटल अपना कवर्ड हो गया, ये नोट्स टू अकाउंट्स में आप देख सकते हैं सोलह लाख और अठारह लाख अस्सी हज़ार है, तो सोलह लाख और अठारह लाख अस्सी हज़ार का डिटेल्स जो है हमने कर लिया, तो ये हम यहाँ पर मार्क कर देंगे कि दिस इज डन।
सरप्लस है आठ चालीस और ग्यारह, इसका भी हम लोग नोट्स बना रहे हैं, तो ये भी हमारा हो चुका है। देखो changes in PL, changes in general reserve कर चुके हैं। लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स डिबेंचर्स है, ये कर चुके हैं, चार लाख से दो लाख अस्सी हज़ार का कहानी। अदर करंट लाइबिलिटीज छः लाख से पाँच बीस है, तो ये क्या चीज़ है देखना पड़ेगा। इसका नोट्स टू अकाउंट नंबर फोर देखिए, तो फोर पे आएंगे और अदर करंट लाइबिलिटीज़ में था डिविडेंड पेबल एक बीस और करंट लाइबिलिटीज़, तो ये हम लोग कर चुके हैं, एक बीस का कहानी कर चुके हैं, तो इसका मतलब this is also done. Short term provision tax का है तीन चालीस तीन साठ, तो लेजर बनेगा प्रोविजन फॉर टैक्स, जिसमें ओपनिंग है तीन साठ और क्लोजिंग है तीन चालीस। तो आप प्रोविजन फॉर टैक्स अकाउंट में जाकर तीन साठ और तीन चालीस लिखेंगे तो आपका एक लेजर बन जाएगा। और प्रोविजन फॉर टैक्स अकाउंट, छोटा सा लेजर बना लीजिए प्रोविजन फॉर टैक्स अकाउंट, और इसके अंदर में आप लिखोगे जो आपको पता है। तो आपको ओपनिंग पता है थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड, तो by balance brought down three six zero and triple zero, and closing आपको पता है to balance carried down three four zero and triple zero. तो ये भी हो गया आपका तीन साठ और तीन चालीस का। हमने जब लेजर खोल लिया तो वहाँ पे डाल लिया। अब लेजर अकाउंट लास्ट में जब अपने अकाउंट को बैलेंस करेंगे अपने आप उसका जो मिसिंग फिगर होगा वो निकल कर आएगा। पीपी का कहानी हम लोग कर चुके हैं बाईस अस्सी और छब्बीस चालीस, देख लीजिए। पीपी ये बाईस अस्सी का कहानी अपने कर चुके हैं और छब्बीस चालीस का स्टोरी कर चुके हैं। मतलब जितना स्टोरी कवर करना है उसको एक एक जनरल रिजर्व अब अपने यहाँ पर आ जाएंगे तो नॉन करंट इन्वेस्टमेंट है चार लाख और तीन बीस ये कवर कर चुके हैं कि एटी थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट बिका था चालीस हज़ार प्रॉफिट लेकर, तो वहाँ पर आपने ये कर लिया। कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स ये दस हज़ार दस हज़ार होने का मतलब है A plus B plus C zero आएगा, जीरो में दस हज़ार ऐड करेंगे तो लास्ट में क्लोजिंग आ जाएगा दस हज़ार। अदर करंट एसेट्स है ग्यारह लाख पचास हज़ार और ग्यारह लाख सॉरी ग्यारह लाख दस हज़ार पहले है और बाद में ग्यारह पचास है, तो चालीस हज़ार से आपका अदर करंट एसेट्स बढ़ रहा है। तो अदर करंट एसेट्स के अंदर में ही इन्वेंट्री भी होगा, अदर करंट एसेट्स के अंदर में ही इन्वेंट्री होगा, क्योंकि यहाँ पर इन्वेंट्री कहीं से दिया नहीं, तो इसके अंदर में आपको एडजस्टमेंट करना पड़ेगा पहले वो ट्वेंटी फोर थाउजेंड का, और तब जाके कंपेयर करना होगा। जैसे इलेवन लाख टेन थाउजेंड शुरू में है तो ये तो गलत फिगर है ना, तो इलेवन टेन थाउजेंड हमारा ये गलत है और पीएल भी हमारा गलत है क्योंकि लास्ट ईयर का हमारा पीएल बना हुआ है, उसको भी ठीक करने की ज़रूरत है। तो इलेवन टेन ट्वेंटी फोर थाउजेंड से बढ़ जाएगा और आपका साथ में इन्वेंट्री भी ट्वेंटी फोर थाउजेंड से बढ़ जाएगा।
तो अपने अल्टीमेटली क्या करेंगे, इसको जो स्टॉक को बढ़ाना है तो करंट जो एसेट्स है, यानी कि अदर करंट एसेट्स ग्यारह लाख दस हज़ार जो दिख रहा है ना, वो ट्वेंटी फोर थाउजेंड से ज़्यादा होगा। ये गलत है, तो ये ट्वेंटी फोर थाउजेंड से ज़्यादा होगा और तब कंपेयर होगा। तो जो करंट एसेट्स आपको दिख रहा है ना, और साथ ही साथ आपका जो पीएल है वो पीएल भी क्या होगा, वो पीएल भी आपका एडजस्ट होगा। जैसे कि आपका जो पीएल यहाँ पे दिखाई दे रहा है वो देख लीजिए कि पीएल बैलेंस है कितना, तो पीएल को भी बढ़ाना पड़ेगा। आते हैं पीएल बैलेंस, पीएल बैलेंस कहाँ पे था, हाँ जी, तो जो क्लोजिंग आपको पीएल, ओपनिंग पीएल बैलेंस जो दिख रहा है ना टू लाख फोर्टी थाउजेंड, ये भी गलत है, तो इसे भी बढ़ाना पड़ेगा और ये फिगर हो जाएगा ट्वेंटी फोर थाउजेंड से ज़्यादा। अब ट्वेंटी फोर थाउजेंड से ज़्यादा होगा तब कंपेयर होगा, यानी कि two lakh sixty four thousand and three lakh forty thousand का कंपैरिजन होगा। किस किस का कंपैरिजन होगा, two lakh sixty four thousand and three lakh forty thousand. देखो तो two lakh sixty four thousand and three lakh forty thousand का कंपैरिजन होगा, यानी कि सेवेंटी सिक्स थाउजेंड आएगा जो अपने एक लाख लिखे हुए हैं। याद करो चेंजेस इन पीएल एक लाख लिख रखे हैं, तो अब इसको कट थोड़ी करेंगे, यहीं पे लिखेंगे understatement of opening inventory, under casting, क्या लिखेंगे, under casting of opening inventory twenty four thousand, less कर देंगे, हो गया ये। तो उसका इफेक्ट हुआ ना कि आपको आ, जो ट्वेंटी फोर थाउजेंड था आपको क्या करना था, पीएल को बढ़ाना था, ओपनिंग पीएल बैलेंस बढ़ गया। यहाँ लेस करने का मतलब ओपनिंग पीएल बैलेंस अपने आप बढ़ गया, ध्यान दीजिएगा। या तो आपको लगे तो आप वैसे कर सकते हैं, कंपेयर कर सकते हैं, सीधा ये टू फोर्टी के जगह हम बढ़ाए टू सिक्सटी फोर और थ्री लाख फोर्टी थाउजेंड का कंपैरिजन कीजिए तो वो आपका रिजल्ट आएगा सेवेंटी सिक्स थाउजेंड। और सेवेंटी सिक्स लाने के लिए सीधा सा बात है एक लाख से चौबीस हज़ार घटाना पड़ेगा तभी जाकर आएगा सेवेंटी सिक्स थाउजेंड, ठीक है ना। आप ये आ, ध्यान रखिएगा, हमने पीएल को बढ़ाया है, ये ओपनिंग पीएल को बढ़ाया, तो ये डिफरेंस आप समझ गए। अभी हमारा सारा एडजस्टमेंट हो गया। ओपनिंग, अब हम चेंजेस जो यहाँ पर है वो रिकॉर्ड कर सकते हैं। हमने डबल इफेक्ट दे दिया। अभी हम इसका कंपैरिजन कर सकते हैं कि हमारे पास अब जो अदर करंट एसेट्स है वो eleven lakh thirty four thousand and eleven lakh fifty है, तो इलेवन लाख थर्टी फोर थाउजेंड से माइनस करेंगे इलेवन फिफ्टी, तो डिफरेंस होगा सोलह हज़ार रुपये का। तो सिक्सटीन थाउजेंड से अदर करंट एसेट्स बढ़ा, तो ये आप तो जानते हैं अच्छी तरीके से कि अदर करंट एसेट्स यदि बढ़ेगा तो आएगा कहाँ पर, तो अदर करंट एसेट्स यदि हमारा बढ़ा so that will come where, तो आप यहाँ पे लिखेंगे increase in other current assets सोलह हजार रुपये, ये एप्लीकेशन होगा। अभी increase in other current assets आया कैसे, तो आप यहाँ पे नोट लिख दो, अदरवाइज बाद में आपको कुछ समझ में नहीं आएगा, एग्जाम में भी नोट देना है। तो आप लिखेंगे opening inventory was undercasted by rupees six, uh, twenty-four thousand, मैं 24,000. Opening inventory was undercasted by rupees 24,000. So for this profit of last financial year was undercasted by rupees, last FY was undercasted by rupees 24,000. Hence adjustment entry, adjustment entry for the same क्या होगा, तो आपको पीएल बैलेंस बढ़ाना पड़ेगा। पीएल बैलेंस बढ़ाने के लिए आपको अच्छी तरीके से पता है, हम लोग किए भी है, पीएल बैलेंस को बढ़ाने के लिए क्रेडिट करना पड़ता है ये ओपनिंग वाले को, और ओपनिंग इन्वेंट्री को भी आपको बढ़ाना पड़ेगा, वो कम है तो आपको इन्वेंट्री को डेबिट करना पड़ेगा। ये 24,000 से होगा। आफ्टर दिस क्या हो जाएगा कि आफ्टर दिस ये सारा एग्जाम में आपको नोट्स लिखना है। Opening inventory, opening current assets, opening current assets balance revised at जो दिया हुआ 11,10,000 दिया हुआ है प्लस 24,000, तो this is equal to 11,34,000।
Therefore changes in changes in current assets, changes in current assets is equals to क्या होगा, तो लिखेंगे changes in current assets is equals to आपका है क्लोजिंग कितना है वो देख लीजिए, क्लोजिंग वाज, uh, 1150, 1150 minus 1134 equals to 16,000। तो अपने पूरा एक्सप्लेनेशन दे दिए कि आखिर 16,000 आया कैसे, ये आपको देना जरूरी है। यदि आप एक्सप्लेनेशन नहीं देते हैं तो ऑब्वियस है कि आपको मार्क्स इसके लिए डिडक्ट किया जाएगा। तो आपका ये 16,000 आ गया चेंजेस इन करंट एसेट्स। अब अपने सम्स तो कर चुके हैं, अभी जो जो अकाउंट ओपन है उसका कंक्लूजन करना है। प्रोविजन फॉर टैक्स अपने बाय बैलेंस, अब कुछ क्वेश्चन साइलेंट है रिगार्डिंग कि ड्यूरिंग द ईयर कितना पीएल में चार्ज हुआ, ये नहीं बोला हुआ है, तो अपने एज्यूम करेंगे कुछ भी चार्ज नहीं हुआ, क्योंकि अपने मन से कहाँ से ले आएँगे अपने पीएनएल में चार्ज करने का बाद। तो अपने एज्यूम करेंगे कि हमने आ, मतलब प्रोविजन फॉर टैक्स कितना बनाया, तो जितना हमारा मतलब ओपनिंग बैलेंस है उसके बराबर हम लोग एज्यूम करेंगे कि इनकम टैक्स पेड किए। सॉरी, आ, इसमें ये एजम्पशन लेना होगा कि जो ओपनिंग बैलेंस मेरा प्रोविजन था उतना हमने टैक्स पे किया, उसी पे असेसमेंट हुआ। तो आपको यहाँ पर टू बैंक करके लिखना है एज्यूम्ड कितना पे कर दिए, 3,60,000। ऐसा एजम्पशन करना है कि आपने जितना लास्ट ईयर प्रोविजन बनाया था that much tax had been paid, तो 3,60,000 आपने पे किया। इसका दूसरा इफेक्ट संग संग डालिए, income tax paid will be the last item, second last होता है ऑपरेटिंग एक्टिविटीज में, तो आप लिखेंगे income tax paid 3,60,000, bracket के अंदर में डालेंगे इनकम टैक्स पेड ब्रैकेट के अंदर 3,60,000। अभी अपना ये इनकम टैक्स जो पेड है 3,60,000, तो प्रोविजन फॉर टैक्स अकाउंट में अभी बैलेंसिंग फिगर इस अकाउंट को अपने क्या करेंगे, अब क्लोज करके देखते हैं तो पीएल में कितना चार्ज हुआ होगा वो यहाँ पे लिखेंगे बाई पीएल। ये भी बैलेंसिंग फिगर अपने एज्यूम कर रहे हैं कितने का प्रोविजन बना होगा, 3,40,000 का।
जो क्लोजिंग बैलेंस है उतना के बराबर तो हमारा प्रोविज़न बना हो <laughs> बना होगा। तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, थ्री लाख फोर्टी थाउजेंड अपने यहाँ पर लिख दिए। ये थ्री फोर्टी जो है, अब दूसरा इफेक्ट लीजिए, जो अपने changes in PL profit before tax निकाल रहे थे उसके अंदर में लिखेंगे provision for tax, provision for tax three four zero and triple zero, तीन लाख चालीस हजार अपने प्रोविजन फॉर टैक्स कर दिए। अभी जब ये हमारा आ गया तीन लाख चालीस हजार प्रोविजन फॉर टैक्स, तो अभी अब अपने यहाँ पे क्या करेंगे, इसका आउटर कॉलम में पुट करेंगे फिगर क्या है देख लीजिए। तो एक लाख साठ हजार प्लस एक lakh minus twenty four thousand and plus three lakh forty thousand, total five lakh seventy six thousand निकल आया profit before tax. Profit before tax निकल आया फाइव सेवेंटी सिक्स। अपने यही फॉर्मेट से स्टार्ट करते हैं तो जाएंगे और लिखेंगे five lakh seventy six thousand profit before tax five lakh seventy six thousand. Double effect देते जा रहे हैं, चलिए आगे चलेंगे। और क्या है अपना एक्स्ट्रा में, तो provision for tax done, PP account opening एक खुला हुआ है एक्स्ट्रा में, और तो सब हो गया। पीपी अकाउंट का बैलेंसिंग फिगर देखते हैं क्या आ रहा है, वो ड्यूरिंग द ईयर अपने प्लांट एडिशन किए होंगे। इसका टोटल कर लीजिए, मालूम चलेगा कितने का एडिशन किए। तो एक लाख अस्सी हज़ार, ये दो लाख और दो लाख चालीस हज़ार, ठीक है, और दो लाख छप्पन हज़ार प्लस तीन लाख अस्सी हज़ार माइनस तीन लाख बीस हज़ार, नहीं तो फिगर अड़तीस लाख है, सॉरी अड़तीस लाख प्लस इधर हो गया एक लाख दो लाख छप्पन हज़ार प्लस दो लाख छप्पन हज़ार प्लस दो लाख छप्पन हज़ार, तो टोटल हो गया चालीस लाख छप्पन हज़ार। फ्रॉम देयर बत्तीस लाख माइनस करना है, तो आठ लाख छप्पन हज़ार का आपका परचेजिंग हो गया balancing figure to bank eight lakh fifty six thousand balancing figure. इसका सेकेंड इफेक्ट भी सोचना पड़ेगा। Eight lakh fifty six thousand यहाँ आया तो दूसरा eight lakh fifty six thousand कहाँ पे आएगा, purchase of PPE, investing activities में जाएंगे और लिखेंगे परचेज ऑफ पीपीई।
Purchase of PPE eight five six triple zero, और ये होगा आपका आउटफ्लो, इसलिए अपने ब्रैकेट में डाले। अभी और एक लेजर ओपन है, पीपीई के बगल में है, प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन, वो ये बताएगा कि ड्यूरिंग द ईयर आपका कितना पीएल में प्रोविजन चार्ज हुआ, या तो बराबर हो जाएगा या तो डिफरेंस आएगा। तो इधर है eighty thousand, forty thousand, one twenty plus eleven lakh sixty thousand, total हो गया ट्वेल्व लाख एट्टी, और उधर भी है ट्वेल्व एटी, बोथ साइड टैलीड हो गया, कुछ भी मिसिंग नहीं है, एवरीथिंग कवर्ड, ट्वेल्व लाख एट्टी। ठीक है, तो ये हो गया आपका ख़त्म। अब हम लोग सम्स पे सीधा सॉल्यूशन वाला पार्ट में रह गया हमारा काम कंप्लीट कर। मिसिंग फिगर निकालना था, all the conclusion has been done, केवल एक्सेप्ट अभी दो चीज़ बचा हुआ है जो आप एंट्री किए थे। याद करो प्रीमियम का आ, अपने जब बात कर रहे थे कि ये premium on redemption of preference shares, ये पार्ट हमारा रह गया, and premium on redemption of आपका डिबेंचर्स भी रह गया। ये दो पार्ट हमारा बचा हुआ है, बारह हजार का इफेक्ट हमने नहीं डाला, अदरवाइज रिडेम्पशन हमने ले लिया है तो संग संग प्रीमियम भी हमें लेना चाहिए था। तो छः हज़ार, छः हज़ार, क्योंकि आप तो एक लाख छब्बीस हज़ार दिखाए हो ना, तो चेंजेस जो हुआ वो छः हज़ार का ये वाला पार्ट रह गया। तो छः हज़ार प्लस छः हज़ार, ये बारह हज़ार का प्रीमियम हमें दिखाना पड़ेगा। तो ये बारह हज़ार रुपया प्रीमियम ऑन रिडेम्पशन हम कहाँ दिखाएंगे, तो ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ में adjustment for non cash non operating items, जो आइटम्स कहीं और कंसिडर्ड होते हैं यहाँ पे नहीं लेते हैं, तो आपको यहाँ पर लेना पड़ेगा premium on, premium on redemption of preference shares six thousand, ये एड बैक होगा। And similarly premium on redemption of debentures six thousand, ये भी एड बैक होगा। तो ये दो भी कंसिडर करना बाकी है, वो है आपका डिबेंचर इंटरेस्ट और दूसरा होगा प्रेफरेंस डिविडेंड। हम लोगों ने अभी तक उसे कंसिडर नहीं किया है, बट अपने जानते हैं अच्छी तरीके से कि ये तो हमें देना ही पड़ता है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन में आप डिबेंचर्स देख लीजिए कितना है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन और डिबेंचर्स हमारा कितने का था, लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स को देखिए आपको समझ में आएगा।
लॉन्ग टर्म बोरिंग्स, हाँ जी, तो यहाँ पर 9% डिबेंचर्स था, initially it was 4 lakhs, later on this becomes 2,80,000, so redemption हुआ है। क्वेश्चन में ये नहीं दिया है कि रिडेम्पशन कब हुआ, तो वो आपको एक सूटेबल एजम्पशंस लिखना पड़ेगा कि रिडेम्पशन कब हुआ है। आप यदि एज्यूम कर लेते हैं कि redemption was made at the beginning, तो सिर्फ 2,80,000 के ऊपर इंटरेस्ट आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा at the rate of 9%। And if you are assuming कि redemption was made at the, uh, year end, तो उस केस में आपको 4 लाख के ऊपर होगा। मैं ईयर एंड मान लेता हूँ। So it is assumed, note करके लिखेंगे, नोट करके लिखेंगे आप, it is assumed, it is assumed that debentures were redeemed at the end of financial year. So interest on debentures equals to हो जाएगा 4 lakhs के ऊपर 9% के रेट से, this is equals to 36,000। आपको अच्छी तरीके से पता है कि 36,000 जो है ये फाइनेंसिंग एक्टिविटीज़ का एलिमेंट है, तो अपने 36,000 फाइनेंसिंग एलिमेंट में दिखाएँगे, आ, debenture interest, 36,000 outflow. Since PL में इसे प्रोवाइड कर दिया गया था तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में से एड बैक करेंगे, यानी कि non cash non operating items में से डिबेंचर इंटरेस्ट एड बैक करोगे आप। तो यहाँ पर आपने लिखा डिबेंचर इंटरेस्ट 36,000 पॉजिटिव, यहाँ पर आपने लिखा। प्रेफरेंस शेयर्स, तो आपका प्रेफरेंस शेयर्स कैपिटल कितना है देख लीजिए, 10% का रेट है एंड इनिशियली 4 लाख का है, लास्ट में 280 का है। इसका मतलब है कि प्रेफरेंस शेयर्स को भी रिडीम किया गया। आपने कुछ नहीं बोला हुआ है, एज्यूम कर रहे हैं कि ईयर एंड में हुआ, तो आप वैसे ही नोट दोगे कि it is assume that debentures were redeemed, ठीक है ना, नोट डालोगे कि debentures were redeemed, sorry preference shares were redeemed at the end of year. Number 3, it is assumed that preference shares were redeemed at the year end. देखो इशू हो तो हमेशा बिगिनिंग मानो और रिडीम्ड हो तो हमेशा लास्ट मानो, ये एजम्पशंस है, आप बिगिनिंग भी मान सकते हैं, कोई वैसा कहानी नहीं है, बट एजम्पशन है तो आपको नोट तो देना पड़ेगा। यहाँ पर आपका देयरफॉर प्रेफरेंस डिविडेंड कितना आ जाएगा, तो आप प्रेफरेंस डिविडेंड निकालोगे कि प्रेफरेंस डिविडेंड कितना आ रहा है, तो लिख दो प्रेफरेंस डिविडेंड टेन परसेंट का रेट है ऑन फोर लैक्स, तो चार लाख के ऊपर दस परसेंट यदि निकालेंगे so that is equal to forty thousand. ये फोर्टी थाउजेंड का इफेक्ट यही होगा कि ये फाइनेंसिंग एक्टिविटीज में आएगा, तो आप यहाँ पे लिखेंगे प्रेफरेंस डिविडेंड फोर्टी थाउजेंड, और जो पीएल बैलेंस आया था वो आपका प्रेफरेंस डिविडेंड के बाद आया था, इसलिए वहाँ पे भी एड बैक करना पड़ेगा प्रेफरेंस डिविडेंड फोर्टी थाउजेंड। अब सारा आइटम हो चुका है, अब हम लोग सम्स कर सकते हैं। कैलकुलेटर उठा लीजिए और कैलकुलेशन चालू करिए। हाँ जी, तो यहाँ पर अब अपने स्टार्ट करते हैं। Five lakh seventy six thousand plus twenty plus sixteen thirty six, तो plus thirty six thousand plus three lakh sixty thousand minus forty thousand plus छः छः बारह plus twelve thousand plus thirty six thousand plus forty thousand, total हो गया टेन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। उसमें से माइनस करना है फोर्टी थाउजेंड और माइनस नहीं प्लस करना था, प्लस करना था, फिर से कर लेते हैं। Five lakh seventy six thousand plus thirty six thousand plus three lakh sixty thousand minus forty thousand plus twelve thousand plus thirty six thousand plus forty thousand plus forty thousand minus sixteen thousand, ten lakh forty four thousand, ten lakh forty four thousand और उससे आपको माइनस करना है थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड, तो six lakh eighty four thousand cash flow from operating activities आ गया।
अभी अपने इन्वेस्टिंग एक्टिविटी से आउटफ्लो में लिख देंगे, आउट जो आउटर कॉलम है उसमें लिखेंगे, तो इससे कितना आ रहा है वो लिखना पड़ेगा आपको। 856 नेगेटिव है एंड फ्रॉम देयर 120 माइनस हो जाएगा एंड फ्रॉम देयर 1 लाख भी माइनस हो जाएगा, तो रिजल्टिंग फिगर है 6,36,000 नेगेटिव। तो ये 636 आ गया नेगेटिव, ठीक है। और फिर आपका है cash flow from financing activities, तो यहाँ से भी अपने स्टार्ट करेंगे और यहाँ पर क्या है वो ले लेते हैं। तो यहाँ पर आपको है वो देख लीजिए 6,36,000 आने के बाद यहाँ पर है 4 लैक्स, तो 4 lakhs positive, from there 1,26,000 less, from there again 1,26,000 less, 1,20,000 less and 36,000 less and 40,000 less, total 48,000 negative यहाँ पर भी आया। यहाँ पर भी आपका 48,000 नेगेटिव आया। अभी अपने A plus B plus C कर देंगे तो A plus B plus C क्या आता है वो आपको लिख देना पड़ेगा। 48,000 ये नेगेटिव था, अभी ये 48,000 नेगेटिव एंड 6 लाख ये भी आपका नेगेटिव था, तो 6,36,000 negative, total 6,84,000 negative and 6,84,000 positive, the result is nil, जो कि अपने को पहले से मालूम था कि ये निल आएगा। और फिर फाइनली अपने opening cash and cash equivalent इसके साथ में ऐड करेंगे, तो opening cash and cash equivalents इसके साथ ऐड कर दीजिए, जो कि क्वेश्चन में गिवन है 10,000, तो अपने 10,000 ऐड कर दिए, तो रिजल्टिंग फिगर जो आएगा वो closing cash and cash equivalent के बराबर आएगा 10,000। You may refer the institute mat, यदि किसी बच्चे ने इंस्टीट्यूट मैट खोल लिया तो उसको लगेगा कि आंसर वहाँ से मैच नहीं कर रहा है, तो नहीं कर रहा है, उसका रीज़न सिर्फ एक ही है कि उन्होंने ये जो, आ, डिबेंचर इंटरेस्ट है और आपका प्रेफरेंस डिविडेंड है उसे इन्होंने उसका एडजस्टमेंट किया ही नहीं, वो इसको इग्नोर करके कर दिए और बाकी सब सही है। यहाँ से उन्होंने कंसिडर इसको किया ही नहीं, ना यहाँ पर और ना ही फाइनेंसिंग एक्टिविटीज़ में, उसको इग्नोर करके सॉल्व कर दिया और आंसर जो आ रहा है वो सही नहीं है उनका। तो that's why अपने क्या किए, जो सही है वो कर रहे हैं। आंसर मैच करना ही केवल आपको ऑब्जेक्टिव नहीं होना चाहिए, you should have an idea which one is correct and which one is incorrect, so वो उसके अकॉर्डिंगली आप सॉल्यूशन कर रहे हो। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर 13 जो होमवर्क का था। अभी क्वेश्चन नंबर 14 पर आएंगे। क्वेश्चन नंबर 14 क्या है पढ़ते हैं फटाफट से।
सो क्वेश्चन नंबर 14 बोल रहा है आपका A B C limited gives you the balance sheet as at 31st March X0 and 31st March X1. You are required to prepare cash flow statement by using indirect method as per AS3 for the year ended 31st March X1. तो आपको यहाँ पर कैश फ्लो बनाना है, वो भी इनडायरेक्ट मेथड के हिसाब से, और ईयर एंडिंग 31 मार्च X1 के लिए आप बना रहे हो। ठीक है, हमेशा देखेंगे डेट का ध्यान देना है। यहाँ पर जो डेट है वो 10 है, माने प्रीवियस ईयर है, और ये करंट ईयर है। तो नॉर्मली ये रिवर्स यहाँ पर जो होता है उसे ये उल्टा है, नॉर्मल का रिवर्स है। आगे यहाँ पर आप बैलेंस शीट जो दिया हुआ है उसमें ज़्यादा टाइम पर देकर कोई मतलब नहीं बनता है। आगे बढ़ेंगे, अभी नोट्स टू अकाउंट से भी नहीं पढ़ेंगे, पहले तो एडिशनल इन्फॉर्मेशन ही पढ़ के उसे सॉल्व करेंगे, उसके बाद नोट्स टू अकाउंट, उसके बाद बैलेंस शीट। तो इस तरीके से आपको एनालिसिस करते हुए आगे जाना है। Net profit for the year ended 31st March X1 after charging depreciation 1,80,000 is 10,40,000। तो ये बता दिया कि डेप्रिसिएशन कितना चार्ज हुआ है 1,80,000 and net profit for the year दिया आफ्टर आफ्टर चार्जिंग, यानी कि यहाँ पर आपका प्रोविजन फॉर टैक्स का एडजस्टमेंट होना बाकी है। तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स लाने के लिए आपको प्रोविजन फॉर टैक्स को एड बैक करना पड़ेगा। अब ऑब्वियस है कि बैलेंस शीट के लायबिलिटी साइड में आपको प्रोविजन फॉर टैक्स दिखाई देगा, आपको यहाँ पर प्रोविजन होना चाहिए। अदर करंट लायबिलिटीज कुछ लिखा नहीं है, यही होना। नंबर शेड्यूल 2 चेक करो, schedule 2 other current liabilities, dividend payable, liability for expenses, तो लिखा ही नहीं है, मतलब कि प्रोविजन फॉर टैक्स है ही नहीं। इसका मतलब वही है, आपका टैक्स यहाँ पर होता नहीं है, मतलब इस कंपनी के लिए लग रहा है लायबल नहीं है कंपनी टैक्स पे करने के लिए, इसलिए नहीं है। तो यही आपका प्रॉफिट बिफोर टैक्स है, कोई दिक्कत नहीं है। और टैक्स पेड नहीं लाएगा। ट्रेड रिसीवेबल्स दिया हुआ 2,30,000 were determined to be worthless, यानी कि 2,30,000 का डेटर्स मेरा वर्थलेस है, to be writ and were written off against the provision for doubtful debts account during the year. और बोल रहा है कि जिसे हमने क्या कर दिया है, राइट ऑफ कर दिया है against the provision for doubtful debts account during the year. करना क्या होगा, या तो इस एडजस्टमेंट का कुछ मत करो, या तो आप रिवर्स करेंगे। प्रोविजन डेटर्स को घटा दिए हैं तो डेटर्स को कहाँ से कट किए हैं, तो प्रोविजन के अगेंस्ट में कट किए हैं। तो आपको क्या करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे साफ साफ लिख दिया है trade receivables this were determined to be worthless and were written off, मतलब कर चुका है against the provision for doubtful debts. तो provision have a credit balance, debtors have a debit balance. यदि राइट ऑफ कर दिया तो एंट्री कर चुका है ये, provision debited and debtors credited, ये कर चुके हैं ये भाई साहब। तो अभी अपने को रिवर्स करने की जरूरत है, यानी कि डेटर्स अकाउंट डेबिटेड, डेटर्स को बढ़ाएँगे और प्रोविजन को बढ़ाएँगे। यदि अपने चाहते हैं कि बिफोर आ, ये राइट ऑफ के पहले हमारे डेटर्स का बैलेंस क्या था ये जानना है तो अदरवाइज कुछ भी ना करें तो भी चलेगा। अल्टरनेटिव ट्रीटमेंट ये है कि कुछ मत करो तो भी आ, सही बैठेगा। रीज़न इज दैट कि आपका बैलेंस शीट के एसेट साइड में ट्रेड रिसीवेबल्स है और आपका लाइबिलिटी साइड में प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स होता है। दोनों यदि बढ़ के एडजस्ट करेंगे तो नेट इफेक्ट क्या होगा, निल। आप सोचो कि प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स आखिर डेटर से ही तो लेस किया जाता है, तो डेटर्स को बढ़ाकर प्रोविजन को भी बढ़ाकर, तो मान लेते हैं कोई अमाउंट है, सपोज कर लो कि डेटर्स का फिगर जो है वो हंड्रेड है और प्रोविजन का फिगर से टेन है, और यदि हम बोलेंगे नहीं डेटर्स को बढ़ाना है, से अपने को डेटर्स को बढ़ाना है टू से, तो वन जीरो टू, और प्रोविजन को भी टू से बढ़ाना है तो वन ट्वेल्व। अभी भी लेस करेंगे तो hundred and two minus twelve is equals to ninety, और हम इस टू का एडजस्टमेंट नहीं करते तो hundred minus ten is equals to ninety. तो दैट मीन्स कि इफेक्ट तो सेम रहने वाला है, रिवर्स करो रिवर्स मत करो, बट आपको ये तो पता होना चाहिए ना कि हमने आ, जो इसका इफेक्ट नील पड़ेगा ये आपको मालूम होना चाहिए, तभी तो आप नोट्स दे पाएंगे। आप चाहें तो इस तरीके से शो कर सकते हैं, आप चाहें तो ऐसे डिफ्रेंशिएट निकाल सकते हैं, आएगा दोनों का बीच का डिफरेंस आपको अच्छे तरीके से पता है, सेम ही। तो दैट्स वाई आपके ऊपर है आप कौन सा तरीका अपनाना चाहते हैं। हम लोग कोई एक तरीका ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, अपने कोई एक तरीका से सॉल्व कर पाएंगे। तो यहाँ पर आपका trade receivables of two lakh thirty thousand were determined to be worthless and were written off against the provision for doubtful debts accounting year. तो आप प्रोविजन बढ़ा दो, आप डेटर्स बढ़ा दो, या आप कुछ मत करो, इट्स अ सेम। ठीक है, चलिए कहानी आगे बढ़ाते हैं। चलिए आगे चलेंगे, सम्स करना है। तो अभी सबसे पहले अब हमने यहाँ पर जो किया नाइन परसेंट डिवेंचर्स है। शुरू में आप देख सकते हो यहाँ पर नाइन परसेंट डिवेंचर्स का फिगर कुछ भी नहीं है, निल है यहाँ पर। लेकिन ईयर एंड में आप देख सकते हैं नाइन परसेंट डिवेंचर्स का फिगर नाइन लैक्स है, तो दैट मीन्स कि during the year nine percent debentures क्या हुआ, इशू हुआ। तो अभी सबसे पहले नोट्स टू अकाउंट्स ही कंप्लीट कर लेते हैं, उसके बाद जाकर अपने सम्स का पहले फॉर्मेट ड्रॉ कर लो। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन करेंगे, हेडिंग डाल दीजिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। पहले ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ के लिए अपने फॉर्मेट ड्रॉ कर रहे हैं, ये ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ के लिए है, बहुत बड़ा तो नहीं बनेगा क्योंकि सम्स का लेंथ छोटा ही लग रहा है। और इसके नीचे अपने बना लेंगे फाइनेंसिंग इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ के लिए। हेडिंग डाल देंगे cash flow statement for the year ended thirty first March X one. तो लिखेंगे cash flow statement, cash flow statement as on for the year ended, for the year ended Thirty first March X one. ये जो हम लोग कर रहे हैं ना वो इनडायरेक्ट मेथड यूज करके कर रहे हैं, तो अपने यहाँ पे ये मेंशन करेंगे इनडायरेक्ट मेथड, इनडायरेक्ट मेथड। अभी यहाँ पर अपने वो हेडिंग डाल देंगे कि पहला क्या कर रहे हैं अपने, तो फर्स्ट अपने लिखेंगे cash flow from, cash flow from operating activities, ठीक है, cash flow from operating activities. फिर लिखेंगे B number, cash flow from, cash flow from investing activities, और third one is cash flow from financing activities, cash flow from financing activities, ठीक है। तो cash flow from investing activities, cash flow from financing activities, ये हो गए। और अल्टीमेटली अपने यहाँ पर सम्स स्टार्ट कर सकते हैं। सबसे पहला फाइनेंसिंग ही आया है, ड्यूरिंग द ईयर आपने डिबेंचर्स इशू किया है, तो फाइनेंसिंग हेड में जाकर आपको लिख देना है इशू ऑफ डिबेंचर्स। क्या लिखेंगे? Issue of debentures nine lakhs, issue of debentures nine lakhs. फिर क्वेश्चन है वही एम्बिग्यूटी कि डिबेंचर्स इशू कब किए गए, बिगिनिंग में या लास्ट में। तो एजम्पशन लिखेंगे कि it was, since date was not given, तो अपने एज्यूम करेंगे कि debentures were issued at the beginning of financial year. तो इस, इसको कंप्लीट ही कर लो। एजम्पशन हेडिंग डाल देंगे, क्या एजम्पशन आप ले रहे हो यहाँ पे लिखते जाएँगे। तो एजम्पशंस में पहला आप लिख रहे हो debentures issued Debentures issued on one four X zero, यानी कि वन फोर एकदम beginning of the financial year debentures issue किया गया, इसलिए जो इंटरेस्ट होगा इसके ऊपर वो पूरे ईयर का होगा। सो नाइन लैक्स के ऊपर डिबेंचर इंटरेस्ट अपने पे करेंगे तो डिबेंचर इंटरेस्ट, डिबेंचर इंटरेस्ट आपका आउटफ्लो होगा। तो नाइन लैक्स के ऊपर नाइन परसेंट निकालोगे debenture interest, that comes to how much, nine percent of debenture, uh, nine lakhs is equals to eighty one thousand full year का होगा, and this will be recorded as an outflow. तो ये आपका आउटफ्लो हो गया और आपका डिबेंचर, uh, यही चीज़ क्या हो जाएगा ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ में आप जो लिखोगे प्रॉफिट बिफोर टैक्स से जो स्टार्ट करोगे तो उसके नीचे आप लिखोगे adjustment for non cash and non operating items. इसके अंदर में नीचे में आप लिखोगे क्या, इसके नीचे लिखोगे तो adjustment for non cash and non operating items है। सो बिलो दिस नाइन परसेंट जो इंटरेस्ट रेट आया एटी वन थाउजेंड, सो आप इसका डिबेंचर इंटरेस्ट यहाँ पर एड बैक होगा, डिबेंचर इंटरेस्ट यहाँ पर एड बैक होगा, तो एड बैक कर दीजिए, डिबेंचर इंटरेस्ट एड बैक होगा एटी वन थाउजेंड, एड बैक होगा एटी वन थाउजेंड। आगे बढ़ते हैं भाई, ये नोट्स टू अकाउंट्स कंप्लीट कर रहे हैं। दूसरा है डिविडेंड पेबल, शुरू में one lakh fifty thousand was the dividend payable और लास्ट में नील है। इसका मतलब है कि ड्यूरिंग द ईयर अपने ये डिविडेंड पेबल का पेमेंट कर दिए, ये आएगा कहाँ, तो फाइनेंसिंग एक्टिविटीज में आएगा dividend paid, paid dividend payable. क्या लिखेंगे, paid dividend payable, paid dividend payable one five zero and triple zero आपने पेड किया है, ये भी आप ऐसे रखेंगे, आउटफ्लो है। Paid dividend payable one lakh fifty thousand. Next है आपका, आ, लायबिलिटी फॉर एक्सपेंसेस, तो थ्री लैक्स है, thirty thousand, three thirty and two seventy हो गया, तो आपका लायबिलिटी फॉर एक्सपेंसेस डिक्रीज हुआ है सिक्सटी थाउजेंड से, और लायबिलिटीज डिक्रीज होने का मतलब हो गया एप्लीकेशन हो गया। तो ये non cash and non operating के बाद एक हेडिंग होता है ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ में। अच्छा, मैं ये यहाँ पर ये कर दिया, ये यहाँ का है ही नहीं, ये कहाँ जाएगा, कट होगा यहाँ से, कुछ ज़्यादा ही कट हो गया, चलिए भाई मिटा देता हूँ, इसे इरेज करते हैं। ये बड़ा इरेजर हो गया, छोटा इरेजर से काम करते हैं, सब बताना पड़ रहा है, ठीक है। डिविडेंड पेबल कहाँ जाएगा उसकी बात करते हैं, तो फाइनेंसिंग एक्टिविटीज़ में जाएगा। पेड डिविडेंड पेबल क्या लिखेंगे, paid dividend payable 150 and triple zero, एक लाख पचास हज़ार का डिविडेंड हमने पे किया। क्लियर है, ये एक लाख पचास हज़ार का डिविडेंड मैंने पे किया। आगे अभी नेक्स्ट जो था अपना डिविडेंड पेबल के बाद नेक्स्ट था लायबिलिटी फॉर एक्सपेंसेस, तो सिक्सटी थाउजेंड से लायबिलिटी फॉर एक्सपेंसेस जो है वो अपना कम हो रहा है, तो अपने चले जाएँगे ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ में और हेडिंग डालेंगे फ्रेश। ये जैसे adjustment for non cash non operating है तो फिर हेडिंग होगा adjustment for changes in working capital, तो आप हेडिंग डालेंगे adjustment for changes in working capital, adjustment for changes in working capital. इसके नीचे आप लिखेंगे डिक्री-, डिक्रीज इन what, इसके नीचे लिखेंगे आप decrease in other current liabilities sixty thousand. और करंट लायबिलिटीज यदि कम होता है तो ये आपका है एप्लीकेशन। देखो पेमेंट करने से ही तो लायबिलिटीज कम होगा ना, तो ये आपका है एप्लीकेशन। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट, इसमें कोई एडजस्टमेंट नहीं था कि था, I think मेरे हिसाब से इसमें कोई एडजस्टमेंट नहीं था। तो property plant and equipment original cost में देखिए, ओपनिंग में आपका ओरिजिनल कॉस्ट कितने का था उस पर ध्यान दीजिए, twenty seven lakh thirty thousand, last में फोर्टी लाख सेवेंटी थाउजेंड। तो that means कि प्लांट एंड मशीनरी इंक्रीज हुआ होगा only because of the purchase. तो बीच का डिफरेंस हमारा एडिशन है कितने का, forty lakh seventy thousand minus twenty seven lakh thirty thousand, the difference is, uh, that is तेरह लाख चालीस हज़ार। सो थर्टीन लाख फोर्टी थाउजेंड का अपने परचेजेस किए हैं। तो ये इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ में लिखेंगे, इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ में लिखेंगे purchase of plant and machinery. क्या लिखेंगे, purchase of Plant and machinery thirteen lakh forty thousand outflow होगा ये बिकॉज इसके लिए कैश गया है, एसेट्स खरीदे हैं तो पेमेंट किए होंगे। नेक्स्ट है आप डेप्रिसिएशन देख सकते हैं कि यहाँ पर डेप्रिसिएशन का फिगर क्या है, सिक्स लाख टेन थाउजेंड शुरू में था, seven lakh ninety thousand last में है। दैट मीन्स कि द डेप्रिसिएशन वर चार्ज, तो डिफरेंस करिए seven lakh ninety thousand minus six lakh ten thousand, difference is एक लाख अस्सी हज़ार का प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन हुआ। तो आप ना प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन क्या करेंगे, adjustment for non cash non operating items में लिखेंगे depreciation on plant and machinery, depreciation provision on plant and machinery one lakh eighty thousand and this is non cash item, hence this is to be added back. ये हमने पीएल से लेस किया था, इसलिए अभी अपने क्या कर रहे हैं, इसको ऐड बैक कर रहे हैं। नेक्स्ट आगे फिर से बढ़ते हैं तो अपने ट्रेड रिसीवेबल्स आ गया। ट्रेड रिसीवेबल्स का ग्रॉस अमाउंट है, तो अपने लास्ट वाले का जो एडजस्टमेंट उसका कोई इफेक्ट नहीं डाल रहे हैं, जो है एज इट इज ले लेते हैं और सीधा कंपेयर करेंगे इसका नेट अमाउंट का। तो आपके पास जो डेटर्स है वो बिगिनिंग में है twenty two lakh forty thousand, last में है आपका twenty six lakh forty thousand. तो बीच का डिफरेंस है वो निकाल लीजिए, ट्वेंटी सिक्स फोर्टी से माइनस करेंगे twenty two forty, the difference is चार लाख रुपए का। तो चार लाख रुपए से आपका डेटा जो है वो इंक्रीज हो गया। तो increase in trade receivables, increase in trade receivables, increase in trade receivables bracket में नेट, क्योंकि आपने प्रोविजन को एलिमिनेट करके जो डेटर्स है उसको लिया है और ये चार लाख है। इंक्रीज होने से आपका डेटर्स जो है वो आपका ये आउटफ्लो माना जाता है। दैट्स वाई, दैट्स वाई अपने यहाँ पर इंक्रीज इन ट्रेड रिसीवेबल्स को आउटफ्लो माने हैं चार लाख रुपए से। तो ये चार लाख रुपए इंक्रीज इन ट्रेड रिसीवेबल्स यहाँ हो गया। नेक्स्ट है अपना एडजस्टमेंट है, तो net profit after charging depreciation दिया हुआ है वन लाख एटी थाउजेंड, सो दस डेप्रिसिएशन वन एटी। तो देखो ये वन एटी डेप्रिसिएशन अपने आप आया भी हमारा, हम लोग दूसरे तरीके से भी वन एटी निकाल लिए थे। देख लीजिए वन एटी का एडजस्टमेंट किए हैं, ये रहा डेप्रिसिएशन वन लाख एटी थाउजेंड। तो दैट मीन्स कि ये चीज़ हमारा आ, अपने आप भी आ गया था, एडिशनल इन्फॉर्मेशन में बोला हुआ है, तो ऐसा नहीं है कि उसे दो बार कर देंगे, वही चीज़ आप दोबारा से बोला हुआ है, ठीक है ना। तो ये वन लाख एटी थाउजेंड हमारा ऑलरेडी हम लोग कर चुके हैं। नेक्स्ट हम लोग मूव कर रहे हैं वन एटी के बाद प्रॉफिट बिफोर टैक्स लेना है, तो दस लाख चालीस हज़ार है, आप यहाँ पर दस लाख चालीस हज़ार लिख देंगे। एडिशनल इन्फॉर्मेशन को पढ़ के ये चीज़ हमें मालूम चला कि दस लाख चालीस हज़ार का हमारा प्रॉफिट बिफोर टैक्स है।
अब एडजस्टमेंट नंबर वन हो गया, एडजस्टमेंट नंबर टू के लिए केवल नोट जाएगा, कोई भी इफेक्ट नहीं लेना है। अब हम लोग नोट्स टू अकाउंट्स का इफेक्ट डाल चुके हैं। अब उसके अलावा बैलेंस शीट में और कोई ऐसा आइटम है जो हमने कंसिडर अभी नहीं किया है तो करना पड़ेगा। तो नेक्स्ट है सरप्लस दिख रहा है मुझे, पहला है तो कैपिटल, इक्विटी शेयर कैपिटल आप देख सकते हो 50 लैक्स ओपनिंग में है, 50 लैक्स क्लोजिंग में है। That means कि there were no change in share capital. Surplus है, आप देख सकते हैं छब्बीस लाख पचास हज़ार है सरप्लस। चलिए इसको भी क्रॉस वेरीफाई करते हैं, छब्बीस लाख पचास हज़ार और प्रॉफिट बिफोर टैक्स दस लाख चालीस हज़ार था, उसको ऐड करते हैं तो प्लस दस लाख चालीस हज़ार, तो ये देखिए छत्तीस लाख नब्बे हज़ार का फिगर आ गया। इसमें यदि आप टेन फोर्टी ऐड कर दोगे तो thirty six lakh ninety thousand आ जाएगा। That means कि ये मैच कर गया, आप समझ गए ना, ये thirty six lakh ninety thousand match कर गया। तो ये एकदम इजी है, आप इस तरीके से कर पाएंगे, ठीक है। Thirty six lakh ninety thousand surplus, तो ये कैसे आया वो भी आपको मालूम होना चाहिए। लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स कर चुके हैं, note number one. Short term borrowings bank loan है तो ये भी फाइनेंसिंग एक्टिविटीज़ में आएगा। ये डेढ़ लाख है, ये तीन लाख है, तो डेढ़ लाख रुपए से आपका शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स बढ़ा है तो फाइनेंसिंग एक्टिविटीज़ में जाएंगे और लिखेंगे short term borrowings, short term borrowings one lakh fifty thousand और ये सोर्स होगा वन लाख फिफ्टी थाउजेंड सोर्स होगा, क्योंकि यदि आप लोन लिए तो डेफिनेटली उसके बदले में आपके पास कैश इनफ्लो हुआ। फिर आपका ट्रेड पेबल्स, और ट्रेड पेबल्स का फिगर है आठ लाख अस्सी हज़ार और आठ लाख बीस हज़ार, तो ट्रेड पेबल्स आठ अस्सी से आठ बीस हो गया, इसका मतलब है सिक्सटी थाउजेंड से क्रेडिटर्स डिक्रीज हो गया, तो आप सिक्सटी थाउजेंड से डिक्रीज इन ट्रेड पेबल्स लिखेंगे। ये तो कर चुके हैं हम लोग, decrease in other current liabilities किए, एक बार अपने चेक करेंगे, अदर करंट लायबिलिटीज अलग से किए थे, ये अलग है, दोनों सेपरेट सेपरेट है, थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया क्योंकि फिगर भी सेम आ रहा था, नो इश्यू। अभी सिक्सटी थाउजेंड से आपका ट्रेड पेबल्स कम हो रहा है तो आप लिखेंगे decrease in trade payables, decrease in trade payables sixty thousand, साठ हजार रुपये से अपना ट्रेड पेबल्स जो है वो कम हो जाएगा। चलिए इसके बाद है अदर करंट लायबिलिटीज 480 है, 270 हो गया, तो ये आपका 480 से 270 हो गया, तो that means कि आपका, हम लोग तो ये शेड्यूल में कर ही चुके थे ना, 480 से 270 कैसे हुआ, जो आप जाके यहाँ देखे थे शेड्यूल नंबर चेक करिए टू और टू का हम लोग ऑलरेडी कर चुके हैं, इसमें डिविडेंड पेबल था और ये था, तो हम लोग ये दोनों को कंसिडर ऑलरेडी कर चुके हैं, तो नथिंग टू डू। अपना लायबिलिटी साइड ओवर। अब हम लोग आ जाएंगे एसेट साइड में, ये ऑलरेडी ले चुके हैं। करंट इन्वेस्टमेंट हमने लिया नहीं है, इलेवन एटी से पंद्रह लाख हो गया, इसका मतलब है इंक्रीज इन करंट एसेट्स है कितने रुपए से, सो थ्री लाख ट्वेंटी थाउजेंड से मेरा करंट एसेट्स बढ़ रहा है, तो थ्री ट्वेंटी से बढ़ा। इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ में लिखेंगे इंक्रीज इन करंट इन्वेस्टमेंट या purchase of current investment, purchase of current investment three lakh twenty thousand का आपने परचेजिंग किया, तो देयर वर कैश आउटफ्लो, जब आपने परचेज किया है तो उसके लिए कैश आउटफ्लो हुआ होगा, तो इसलिए आपने इसे ब्रैकेट में डाल दिए थ्री ट्वेंटी। उसके बाद इन्वेंट्रीज है ट्वेंटी टेन से इन्वेंट्री बीस लाख दस हज़ार था इन्वेंट्री और उन्नीस लाख बीस हज़ार हो गया, that means कि नाइन्टी थाउजेंड से अपना इन्वेंट्रीज क्या हो रहा है डिक्रीज। सो नाइन्टी थाउजेंड से यदि इन्वेंट्रीज डिक्रीज होगा तो ये वर्किंग कैपिटल वाला में आ जाएगा, वर्किंग कैपिटल वाले में आएगा, तो आप लिखेंगे decrease in inventories, decrease in inventories ninety thousand. अच्छा, इन्वेंट्रीज यदि डिक्रीज होता तो ये सोर्स है, बिकॉज स्टॉक यदि कम हो गया मतलब उसके बदले में कैश आया होगा, करंट एसेट्स कम होने का मतलब ही हो गया कि कैश आया होगा, तो दैट्स वाई यहाँ पर आपका नाइन्टी थाउजेंड से कैश इनफ्लो अपने कर दिए। नेक्स्ट है आपका trade receivables and I think इसका अपने कर चुके हैं। नोट्स है, कैश एंड कैश इक्विवेलेंट दोनों का जो बराबर ही है, इसका मतलब ये है कि आपका A plus B plus C का रिजल्ट जीरो आना चाहिए। Other current assets prepaid expenses है नाइन्टी से वन ट्वेंटी हो गया, दैट मीन्स थर्टी थाउजेंड से बढ़ गया, तो थर्टी थाउजेंड से आप लिखेंगे increase in prepaid expenses, increase in prepaid expenses कितने से बढ़ा, थर्टी थाउजेंड से बढ़ा, और ये बढ़ा तो ये एप्लीकेशन है, ध्यान रखेंगे यदि आपका प्रीपेड एक्सपेंसेस बढ़ता है तो ये करंट एसेट्स है, और करंट एसेट्स बढ़ेगा कब, जब कैश आउटफ्लो होगा तभी जाके ये बढ़ेगा, तो इसलिए ये थर्टी थाउजेंड आपका क्या है, ये थर्टी थाउजेंड आपका अल्टीमेटली क्या माना जाएगा, this is to be considered as outflow. सारा हो गया, नथिंग लेफ्ट। अब अपने सीधा सम्स कंक्लूड कर सकते हैं। आ, इस सम्स में और कुछ है नहीं, तो स्टार्ट करिए यहाँ पर सीधा ten lakh forty thousand minus eighty one thousand, ठीक है, प्लस वन लाख एटी थाउजेंड, Minus sixty thousand minus four lakhs minus sixty thousand plus ninety thousand minus thirty thousand, six lakh seventy nine thousand. यहाँ से आपका माइनस हो गया तीन बीस और तेरह चालीस, सोलह लाख साठ हजार आउटफ्लो। और यहाँ पे क्या रिजल्ट आ रहा है वो देखते हैं। नाइन लैक्स पॉजिटिव है और उसे माइनस करना है एटी वन थाउजेंड और माइनस करना है वन लाख फिफ्टी थाउजेंड और प्लस करना है one lakh fifty thousand, eight lakh nineteen thousand, eight lakh nineteen thousand. Debenture interest यहाँ पर अपने मेरे को दिमाग में आया, जब वहाँ पर भी ब्रैकेट में देख रहे थे तभी दिमाग में आ गया कि ये गलती है, ये ब्रैकेट में होगा नहीं क्योंकि अपना डिबेंचर इंटरेस्ट कहाँ पे ले रहे हैं, तो डिबेंचर इंटरेस्ट को अपने फाइनेंसिंग एक्टिविटीज़ में ले रहे हैं, इसलिए यहाँ पे एड बैक होगा। तो एटी वन थाउजेंड से ये फिगर और बढ़ेगा, एटी वन थाउजेंड से ये फिगर बढ़ेगा, six seventy nine, eighty one से क्यों और ज़्यादा बढ़ेगा, डबल इफेक्ट ले लिया। दस लाख चालीस हज़ार plus eighty one thousand plus one lakh eighty thousand minus four lakh sixty thousand minus sixty thousand plus ninety thousand minus thirty thousand, eight lakh forty one thousand. तो एट फोर्टी वन पॉजिटिव और eight lakh nineteen thousand positive, total सोलह लाख साठ हज़ार और सोलह लाख साठ हज़ार नेगेटिव, तो A plus B plus C का रिजल्ट आ गया नील, नील। तो A plus B plus C is equals to nil. इसमें आपको ऐड कर देना है opening cash and cash equivalents, जो कि क्वेश्चन में गिवन है, cash and cash equivalents opening, तो वो है आपका पंद्रह लाख बीस हज़ार, fifteen lakh twenty thousand. So you have to write fifteen lakh twenty thousand, fifteen lakh twenty thousand. तो closing cash and cash equivalents भी जो है वो आपका यही आ जाएगा फिफ्टीन ट्वेंटी। तो ये हो जाएगा आपका closing Cash and cash equivalents, closing cash and cash equivalents पंद्रह लाख बीस हजार, ठीक है, पंद्रह लाख बीस हजार closing cash and cash equivalents. तो ये था आपका होमवर्क। क्वेश्चन नंबर थर्टीन भी हो गया, फोर्टीन भी हो गया, सॉरी, सोलह हम लोग कर चुके हैं, बीच में का एक पंद्रह नंबर बाकी है, ये कर लेंगे अपने। ये नहीं करना है, क्रॉस कर दीजिए क्योंकि प्रपोज डिविडेंड का सम्स हम लोगों को नहीं करना है, तो अपने इसको क्रॉस कर रहे हैं। क्रॉस करने का मतलब है ये सम्स नहीं करना है। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन भी नहीं बनाना है, ना आपको ना मुझे। सिक्सटीन हम लोग कर चुके हैं, सेवनटीन हम लोग किए नहीं हैं और इसमें भी प्रपोज डिविडेंड है तो नहीं करना है। अपने अट्ठारह कर पाएँगे तो सत्रह को क्रॉस कर देते हैं पहले कि करना नहीं है। जो नहीं करना है क्योंकि वो सम्स का फॉर्मेट रूल्स में चेंज हुआ, अमेंडमेंट हुआ, उसके बाद ये सम्स इररिलेवेंट है इसलिए नहीं कर रहे हैं। हमने ऑलरेडी बहुत सारा सम्स इंसर्ट किया है तो टेंशन नहीं है कि इतना सम्स कट रहा है, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर एटीन अब हम लोग करने जा रहे हैं। So the following are the summarized balance sheet of Messrs Lotus Limited as on thirty first March twenty ten and twenty eleven are as follows. फिर से वही है, पहले प्रीवियस ईयर का फिगर है और फिर आपका करंट ईयर का फिगर दिया हुआ। हाँ, ये बैलेंस शीट है, बैलेंस शीट के नीचे एडिशनल इन्फॉर्मेशन को पहले पढ़ेंगे, वो हमारे काम का होता है। तो एडिशनल इन्फॉर्मेशन क्या है, depreciation written off on land and building बीस हजार रुपये। तो चलिए ये बात बता रहा है कि लैंड एंड बिल्डिंग पर अपने डेप्रिसिएशन राइट ऑफ किए हैं, जनरल एंट्री होगा depreciation account debited to land and building account. The company sold some investment at a profit of ten thousand which was credited to capital reserve. तो बोला कुछ इन्वेस्टमेंट बेच दिया है, प्रॉफिट दस हज़ार है, तो आपको देखना पड़ेगा इन्वेस्टमेंट कितने का है। तो एक लाख से पचास हज़ार हो गया, इसका मतलब है फिफ्टी थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट बेच दिया है। तो bank account debited sixty thousand to investment fifty thousand and to capital reserve ten thousand, क्योंकि बोला हुआ कैपिटल रिजर्व में गया है। आप देख रहे हैं ना, ऐसे आपको वर्बली फटाफट करना पड़ेगा। थर्ड नंबर है income tax provided during the year fifty five thousand का इनकम टैक्स प्रोविजन है, यानी कि PL account debited to provision for tax fifty five thousand हो गया। इसके लिए प्रोविजन फॉर टैक्स अकाउंट जहाँ तक खोलना ही पड़ेगा, यहाँ पे है प्रोविजन फॉर टैक्सेशन का बैलेंस है सिक्सटी, तो आपको लेजर बना लेना चाहिए। During the year the company During the year the company purchase machinery for two lakh twenty five thousand, तो machinery account debited to bank हो जाएगा दो लाख पच्चीस हजार। They paid one lakh twenty five thousand in cash and issue ten thousand equity shares of ten each at par. तो दो लाख पच्चीस हजार को चुकाया कैसे, तो ये बोल रहा है अब, अब जनरल एंट्री फिर से चेंज हो जाएगा, machinery account debited to cash या बैंक आपका one lakh twenty five thousand and to equity share capital हो जाएगा, एक लाख रुपए का इक्विटी शेयर्स दे रहे हैं अपने। और यू आर रिक्वायर्ड टू, बस बहुत सिंपल सम है। देखिए अब अच्छा बड़ा बड़ा सम्स भी आपको इजी लगने लगा, देखिए खत्म हो गया, हम लोग पढ़ लिए, अब अपने एक एक का कंपेयर करके कर पाएंगे। तो यहाँ पर स्टार्ट करते हैं, सीधा फॉर्मेट ड्रॉ करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर 18 का सबसे पहले अपने फॉर्मेट बना ले रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 18 सबसे पहले आपने बना लिया ये format. Provision for tax account भी बनाएंगे, छोटा सा हेडिंग, आ, डाल देंगे अपने Cash Flow Statement, Cash Flow Statement for the year ended 31st March 11. पहला हो गया cash flow from operating activities, पहला हो गया cash flow from operating activities. Number B cash flow from investing activities, and then C number cash flow from financing activities.
Cash flow from financing activities, provision for tax account, provision for tax account. तो लिखेंगे सबसे पहले इक्विटी शेयर कैपिटल 10 लाख रुपए था, अभी 12,50,000 दिख रहा है, तो 10 से 12.5 होना इसका मतलब है ड्यूरिंग द ईयर अपने इक्विटी शेयर इशू किए। तो आप लिखेंगे यहाँ पर, सॉरी इक्विटी शेयर्स लिखेंगे आप ड्यूरिंग द ईयर जो इक्विटी शेयर इशू हुआ 2.5 लाख रुपए का, तो फाइनेंसिंग एक्टिविटीज में लिखेंगे issue of equity shares, financing activities में लिखेंगे इशू ऑफ इक्विटी शेयर्स। कितने का आपने इक्विटी शेयर्स इशू कर दिया, 2.5 लाख रुपए का, and this will be your source. ये सोर्स होगा आपका क्योंकि बदले में कैश इनफ्लो हुआ। नेक्स्ट आएंगे अपने provision for taxation, sorry capital reserve है, तो कैपिटल रिजर्व में 10,000 कहाँ से आया, इसका कहानी क्लियर है तो लेजर खोलने का जरूरत नहीं है। याद है जब अपने इन्वेस्टमेंट बेचे थे तो इन्वेस्टमेंट बेचकर आपको प्रॉफिट हुआ था, उसकी बात हो रही है। तो कैपिटल रिजर्व का जो स्टोरी है वो क्लियर है। कैपिटल रिजर्व में बेसिकली 10,000 आया कहाँ से, ये अपने को पता ही है कि जो इन्वेस्टमेंट बेचे थे, इन्वेस्टमेंट पे जो प्रॉफिट हुआ that has been transfer to capital reserve, तो उसके बारे में कुछ सोचना ही नहीं है। जब अपने पिक्चर क्लियर होता है तो उसका कुछ नहीं करना होता है। फिर है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, 4 लाख और 4,80,000, इसका डिफरेंस को अपने प्रॉफिट लेते हैं, तो चेंजेस इन पीएल जो है वो प्रॉफिट हो गया। और बिफोर टैक्स निकालना है तो इसमें टैक्स को ऐड बैक करना पड़ता है, तो आपको अच्छी तरीके से पता है, एक छोटा सा वर्किंग करते हैं हम लोग प्रॉफिट बिफोर टैक्स निकालने के लिए। तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स एक हेडिंग डाल दिए और उसके नीचे लिखते हैं अपने चेंजेस इन पीएनएल, 80,000 का चेंजेस है, 80,000 चेंज हुआ, ठीक है। तो ये तो हमारा हो गया 80,000 का जो चेंजेस है वो हमने लिख लिया। अभी नेक्स्ट आएंगे आपका क्या है, profit and, uh, profit and loss account हो गया, अपने इस, अपने इसको कर चुके हैं। लॉन्ग टर्म लोन्स 5 लाख से 4 लाख होने का मतलब है कि अपने ड्यूरिंग द ईयर 1 लाख रुपए का लॉन्ग टर्म लोन रीपे किए, तो ये फाइनेंसिंग एक्टिविटीज़ में जाएगा और फाइनेंसिंग एक्टिविटीज़ में लिखेंगे, uh, repayment of loan, repayment of loan. कितने का रीपेमेंट हो गया, लोन अपने कितना चुका दिए हैं वो चाहिए होगा फिगर। तो फाइव से फोर होने का मतलब ही है, फाइव से फोर होने का मतलब ही है कि अपने वन लाख का रीपे किए हैं, तो लिखना पड़ेगा यहाँ पर वन लाख और विद इन ब्रैकेट डालोगे दैट मीन्स कि आपका कैश आउटफ्लो हुआ है एक लाख रुपए। नेक्स्ट अपने बढ़ेंगे क्या है, तो एक लाख के बाद नेक्स्ट आगे है संडे क्रेडिटर्स, फाइव लाख से फोर लैक्स हो गया, तो एक लाख से संडे क्रेडिटर्स डिक्रीज हो गया। तो आपको पता ही है ऑपरेटिंग ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ में changes in working capital heading डालेंगे, चेंजेस इन वर्किंग कैपिटल, और इसको हेडिंग डालकर इसके नीचे लिखेंगे डिक्रीज इन ट्रेड पेबल्स। अब देखो ट्रेड पेबल्स फाइव लैक्स से फोर लैक्स होने का मतलब क्या है कि एक लाख रुपए से आपका क्रेडिटर्स जो है वो कम हो गया। तो एक लाख रुपए से आपका क्रेडिटर्स कम हो गया, कम कैसे होगा, पेमेंट करेंगे तभी तो जाकर कम होगा, तो अपने इसका पेमेंट कर दिए हैं तो ये हो जाएगा आपका डिक्रीज इन ट्रेड पेबल्स एक लाख, पेमेंट किए हैं इसीलिए ये आपका एप्लीकेशन हो जाएगा। नेक्स्ट, तो नेक्स्ट देख लो क्या है आपका, ट्रेड पेबल्स हो चुका है ये वाला डन। प्रोविजन फॉर टैक्सेशन का लेजर खोलें, ओपनिंग है फिफ्टी और क्लोजिंग है सिक्सटी, तो फिफ्टी और सिक्सटी का बैलेंस लिख दीजिए प्रोविजन फॉर टैक्सेशन अकाउंट में, और आप लिखेंगे बाई बैलेंस ब्रॉट डाउन, यहाँ पर आप लिखेंगे बाई बैलेंस ब्रॉट डाउन, यहाँ पर आप लिख रहे हैं फिफ्टी थाउजेंड और यहाँ पर लिख रहे हैं टू बैलेंस कैरिड डाउन, यहाँ पर आप लिख रहे हैं सिक्सटी थाउजेंड। मतलब अब हमें आगे बढ़ने का राइट्स मिल गया, ये हमने कर लिया तो हम लोग आगे बढ़ सकते हैं। लैंड एंड बिल्डिंग चार लाख है और तीन अस्सी है, तो डेप्रिसिएशन हमें देखना पड़ेगा कि लैंड एंड बिल्डिंग पे डेप्रिसिएशन कितना है, कहीं बोला हुआ है, हाँ बीस हज़ार रुपये, तो लैंड एंड बिल्डिंग अकाउंट खोलने का जरूरत नहीं है बिकॉज अपने तो स्टोरी क्लियर हो गया, चार लाख से तीन लाख अस्सी हज़ार कैसे हुआ, तो ये समझ में आ गया कि वो कि चार लाख रुपए शुरू में था, बीस हज़ार डेप्रिसिएशन कर दिए, थ्री एटी मैंने no addition deductions during the year, यानी कि कोई भी हमने लैंड एंड बिल्डिंग ना खरीदा है ना बेचा है ड्यूरिंग द ईयर, कुछ भी इस तरह का हुआ नहीं। तो ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ से आपका डेप्रिसिएशन है, depreciation is a non cash item. आप पी एन एल में आप कैश फ्लो फ्रॉम जो ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ है उसके अंदर में लिखेंगे, यहाँ पर लिखा जाता है प्रॉफिट बिफोर टैक्स हेडिंग होता है, उसके नीचे होता है adjustment for non cash and non operating items.
Non cash and non operating items. उसके नीचे आप लिखोगे adjustment for non cash and non operating items के नीचे लिखोगे depreciation on land and building 20,000, और ये एड बैक होगा, पॉजिटिव रखिए क्योंकि डेप्रिसिएशन के कारण प्रॉफिट कम हुआ हुआ है, इसलिए उसे एड बैक कर देंगे। नेक्स्ट अपने लैंड एंड बिल्डिंग का स्टोरी इज ओवर, देखो कितना आसान है। फिर है मशीनरी का स्टोरी, मशीनरी में कोई कहानी है नहीं है, एडजस्टमेंट में कोई कहानी है, मैं वो देख रहा था, हाँ है, during the year company purchase machinery, तो वर्बल सॉल्व करना चाहे तो हो सकता है, लेजर बनाना चाहे तो हो सकता है। मैं तो एडवाइस देता हूँ लेजर बना लिया करो, आपके लिए ज़्यादा आसान होता है। फटाफट से मशीनरी अकाउंट का एक लेजर बनाएंगे, बहुत बड़ा नहीं, एग्जाम में बहुत कुछ लिख कर सजाने का मतलब भी नहीं बनता है। आप मशीनरी अकाउंट बोलकर लेजर बनाएंगे, जो आपको पता है पहले वो पुट कर दीजिए। ओपनिंग बैलेंस 7,50,000 है, वो पुट करना है। क्लोजिंग बैलेंस 920 है, वो लिख देना है। तो 7,50,000 टू बैलेंस ब्रॉट डाउन करके आप लिखोगे 7,50,000 एंड क्लोजिंग बैलेंस भी आपको पता है, वो आप लिख दीजिए by balance carried down 9,20,000, 9,20,000। तो to balance brought down 750 and by balance CD 9,20,000। इसके बाद आपका दिया हुआ है आ, मशीनरी का बाद में जो नीचे एडजस्टमेंट आएगा, सिंस लेजर बना रहे हैं तो अपने को ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है, जो नीचे में आएगा वो अपने बाद में कर लेंगे। इसके बाद है इन्वेस्टमेंट, तो इन्वेस्टमेंट का क्या दिया हुआ वो देख लीजिए। तो इन्वेस्टमेंट है आपका 1 लाख और 50,000 दिया हुआ है इन्वेस्टमेंट। तो इन्वेस्टमेंट 50,000 का बेचे हैं, कितने में बेचे हैं तो आप एडजस्टमेंट नंबर पढ़ेंगे। The company sold some investment at a profit of 10,000 which are credited to capital reserve. तो अपने इन्वेस्टमेंट 60,000 में बेचे हैं, जिसका 10,000 प्रॉफिट है वो कैपिटल रिजर्व में गया है, तो कोई टेंशन नहीं है। आप सीधा sale of investment investing activities में लिखेंगे सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट 60,000, ये आपका इनफ्लो होगा सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट। तो ये इनफ्लो हो गया आपका इन्वेस्टमेंट का। प्रॉफिट जो है वो पीएनएल में नहीं गया है, कैपिटल रिजर्व में गया है, जिसका हम लोग ऑलरेडी इफेक्ट देख चुके हैं 10,000 का। स्टॉक है, स्टॉक का फिगर आपका 3 लाख से आपका 280 हो गया, यानी 20,000 से स्टॉक डिक्रीज हो रहा है, ये सोर्स हो गया। सो आप लिखेंगे decrease in stock, decrease in stock Twenty thousand and this is your source. Stock कम होने का मतलब है वो इन कैश हो गया, इसलिए वो सोर्स हो गया, तो ट्वेंटी थाउजेंड आपका सोर्स है। स्टॉक के बाद नेक्स्ट है सन्ड्री डेटर्स, फोर लैक्स का सन्ड्री डेटर्स है और फोर ट्वेंटी हो गया, तो इसका मतलब है ट्वेंटी थाउजेंड से आपका डेटर्स बढ़ रहा है, तो आप लिखेंगे increase in sundry debtors, increase in sundry debtors twenty thousand, और ये आपका एप्लीकेशन होगा बिकॉज डेटर्स बढ़ने का मतलब है कैश ब्लॉक हो गया। तो ये हो गया आपका। उसके बाद cash in hand, cash at bank, तो ये तो कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स है। ओपनिंग में पाँच लाख था, लास्ट में आपको फाइव लाख फिफ्टी थाउजेंड है, इसका मतलब है A plus B plus C का डिफरेंस जो है वो पचास हज़ार आना है। A plus B plus C का डिफरेंस फिफ्टी थाउजेंड आना है, इसका मतलब ये निकलता है। अब हम लोग एडिशनल इन्फॉर्मेशन का इफेक्ट डाल देंगे। Depreciation return of on land and building डाल चुके हैं, इसका इफेक्ट हमने बुक्स में दे दिया है, so this is done. Number two है द कंपनी, ये हम लोग इन्वेस्टमेंट वाला है, इसका इफेक्ट हम लोग डाल चुके हैं। नंबर थ्री है income tax provided during the year fifty five thousand का हमने प्रोवाइड किया है, तो फिफ्टी फाइव थाउजेंड आप प्रोविजन फॉर टैक्स अकाउंट में क्या करेंगे, प्रोविजन फॉर टैक्स अकाउंट में बाई पी एन एल fifty five thousand दिखाएंगे। और दूसरा इफेक्ट एडजस्टमेंट में है तो दूसरा इफेक्ट चेंजेस इन पी एल और provision for tax fifty five thousand during the year अपने प्रोविजन बनाए, तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स निकल आया। So eighty thousand plus fifty five thousand is equal to one lakh thirty five thousand का निकल आया प्रॉफिट बिफोर टैक्स one lakh thirty five thousand. ये one lakh thirty five thousand जो प्रॉफिट बिफोर टैक्स आया उसको आपको करना क्या है, तो वन लाख थर्टी फाइव थाउजेंड आपको आ, दिखाना है इस जगह पर ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ में वन लाख थर्टी फाइव थाउजेंड दिखा दीजिए। नेक्स्ट आ जाइए तो एडजस्टमेंट नंबर फोर पे आ जाएंगे। एडजस्टमेंट नंबर फोर बोल रहे हैं during the year the company purchase machinery for two twenty five, machinery खरीदा है, चलिए, और उसके बदले में लिख रहा था they paid one twenty five in cash and एक लाख रुपए का इक्विटी शेयर इशू किया। तो मशीनरी खरीदा तो उसका एंट्री करना पड़ेगा आपको मशीनरी अकाउंट में। Machinery account debited to bank One lakh twenty five thousand है कि वन लाख दो पच्चीस है ना, हाँ, तो one lakh twenty five thousand cash में दिया एंड इक्विटी शेयर्स कैपिटल एक लाख रुपए का दिया। इसका मतलब है चेंजेस इन इक्विटी जो आ रहा है वो आपका अपने कितना लिखे थे, इशू ऑफ इक्विटी शेयर्स ढाई लाख है, नहीं ढाई लाख है बट उसमें से कैश आपका एक लाख पचास हज़ार ही होगा, तो इसका मतलब है ये फिगर कट होगा, ये फिगर आपका कट हो जाएगा और इसके बदले में आएगा आपका एक लाख पचास हज़ार, क्योंकि इक्विटी शेयर्स आपने इशू किया है ड्यूरिंग द पीरियड ढाई लाख रुपए का, बट आउट ऑफ विच एक लाख जो आपने इशू किया है अगेंस्ट एक्विजिशन ऑफ मशीनरी किया, तो इसलिए वो वहाँ से कट गया। आपका इक्विटी शेयर्स कैश के अगेंस्ट में इशू हुआ डेढ़ लाख, तो कैश इनफ्लो डेढ़ लाख का ही हुआ। आगे अपने जो मशीनरी अकाउंट है इसमें जो मशीनरी परचेज किया टू बैंक करके एक पच्चीस दिखाया, एक लाख का डबल इफेक्ट हुआ कि इक्विटी शेयर्स में इफेक्ट हो गया जो ढाई लाख उसके बदले में डेढ़ लाख हो गया, और ये वन ट्वेंटी फाइव जो आपने कैश पेमेंट किया है तो परचेज ऑफ मशीनरी आपका इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ में आ जाएगा। Purchase of machinery one lakh twenty five thousand आप यहाँ पे दिखाओगे one two five triple zero, purchase of machinery one lakh twenty five thousand का। नेक्स्ट आते हैं, वन ट्वेंटी फाइव हो गया, आ, पढ़ते हैं नेक्स्ट क्या लिखा हुआ है। एडजस्टमेंट नंबर कुछ नहीं है, अब सब कुछ हो गया है बस। तो इसका मतलब है अब अपने को जो एक्स्ट्रा खुला हुआ पहले उसे क्लोज करने की ज़रूरत है। तो प्रोविजन फॉर टैक्स अकाउंट को अपने सबसे पहले बैलेंस करेंगे और देखेंगे कि क्या डिफरेंस आ रहा है। इसका बैलेंसिंग फिगर आ रहा है to bank during the year अपने एज्यूम करेंगे कि इतना का टैक्स पे कर दिए, तो one lakh fifty, one lakh five thousand से आप माइनस कर देंगे सिक्सटी थाउजेंड, तो फोर्टी फाइव थाउजेंड का पेमेंट हुआ है आपका टैक्स का। तो ये फोर्टी फाइव थाउजेंड का जो टैक्स का पेमेंट हुआ, आप income tax paid is the second last item under the operating activities. Since यहाँ पर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम्स नहीं है इसलिए यही लास्ट आइटम होगा, तो income tax paid, income tax paid forty five thousand outflow होगा। नेक्स्ट आ जाएंगे अपने आफ्टर दिस, सॉरी एडजस्टमेंट में ही देखेंगे और क्या है जो अपने को ओपन है उसे ख़त्म करना है। तो प्रोविजन फॉर टैक्स हो गया, प्रॉफिट बिफोर टैक्स ले जा चुके हैं, मशीनरी अकाउंट को बैलेंस करना है। मशीनरी अकाउंट में देखिए टैली हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो मशीनरी अकाउंट में आपका क्या है, seven lakh fifty thousand plus one twenty five plus one lakh, 975 है मशीनरी का 975, बट लास्ट में है 920, तो इसका मतलब है 55,000 से मशीनरी कम हुआ। अब मशीनरी के ऊपर आ, ये कुछ लिखा नहीं कि मशीनरी बिका है, दैट वाज नॉट मेंशन, और मशीनरी के ऊपर डेप्रिसिएशन हुआ है ये बात भी मेंशन नहीं है। तो अपने क्या करेंगे, एज्यूम करेंगे कि आपने 55,000 का उसके ऊपर डेप्रिसिएशन चार्ज किया। तो यहाँ पर मशीनरी अकाउंट में अपने लिखेंगे बाय डेप्रिसिएशन एज्यूम्ड करके लिख देंगे। अपने एज्यूम कर रहे हैं कि बाय डेप्रिसिएशन है ये 55,000 का अपने डेप्रिसिएशन मान रहे हैं, और ब्रैकेट में लिखेंगे एज्यूम्ड कर लिए, और यहाँ पर ये भी लिखेंगे ये आपने कैसे कैलकुलेट किया, बैलेंसिंग फिगर। तो ये 55,000 आ, अपने ऐसा मान रहे हैं कि डेप्रिसिएशन के कारण कम है, अल्टरनेटिव एजम्पशंस भी लिया जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर अब आप क्या लिखेंगे, 55,000 का क्या इफेक्ट डालेंगे आप, तो 55,000 का आप लिखोगे depreciation on machinery, depreciation on machinery. देखो डेप्रिसिएशन मानने का इसलिए मन किया क्योंकि ये डेप्रिशिएबल एसेट है और कहीं डेप्रिसिएशन बोला हुआ नहीं है, इसलिए अपने डेप्रिसिएशन एज्यूम कर लिए। तो depreciation on machinery is a non cash item, इसलिए उसका दूसरा इफेक्ट 55,000 का यहाँ पर एड बैक हो गया। अभी अपने सारा आइटम्स को कर चुके हैं, तो अभी आप यहाँ पर कर सकते हैं 1,35,000 प्लस 20 प्लस 55 यानी 75,000, टोटल 2,10,000। 210 से आपको माइनस करना है 140, डिफरेंस 70,000, और 70 से आपको 45,000 लेस करना है तो माइनस 45,000, 25,000 आपका कैश फ्लो आ गया। क्या आ गया? Cash flow from operating activities after tax आ गया 25,000 पॉजिटिव, और cash flow from investing activities, so ये आपका विद इन ब्रैकेट जाएगा, तो ये आपका कितना आया वो देख लीजिए आउटर कॉलम में 125 से 60 लेस हो जाएगा तो नेगेटिव बचा 65,000, तो आप लिखेंगे नेगेटिव 65,000। इसके बाद है आपका कैश फ्लो, तो फाइनेंसिंग एक्टिविटी से है, और इसके अंदर में है आपका एक चीज़ और देख लेते हैं, लॉन्ग टर्म लोन था, अभी अपने उसके ऊपर इंटरेस्ट का इसलिए एडजस्टमेंट नहीं कर पाया। मैं क्यों वहाँ रुक गया और सोचने लगा, तो इंटरेस्ट इसके ऊपर इंटरेस्ट का भी एडजस्टमेंट होता लॉन्ग टर्म लोन्स के ऊपर, but since information was not given, rate of interest was not given, इसलिए अपने उस पर एडजस्टमेंट नहीं कर रहे। तो दैट्स वाई अपने in the absence of information और कोई एजम्पशंस भी नहीं ले रहे, नोट में मेंशन कर देंगे in the absence of information हमने नहीं किया। तो ये आपका डेढ़ लाख पॉजिटिव, एक लाख नेगेटिव, तो पचास हज़ार पॉजिटिव बचा। अभी ओवरऑल फाइनल अपने कर देंगे तो पचास हज़ार पॉजिटिव और आपका सिक्सटी फाइव थाउजेंड नेगेटिव, तो नेगेटिव पंद्रह हुआ नेट और पच्चीस हमारा पॉजिटिव है, तो पंद्रह आपका नेट जो है वो पंद्रह हज़ार नेगेटिव था और यहाँ पर आपका पच्चीस हज़ार पॉजिटिव है, तो दस हज़ार पॉजिटिव बचेगा। तो A plus B plus C is equal to ten thousand positive, और इस टेन थाउजेंड में अपने ऐड करेंगे opening cash and cash equivalents, तो वो जो कि पाँच लाख है और लास्ट में है पाँच पचास, तो दस हज़ार में ऐड करेंगे तो पाँच पचास तो आएगा नहीं। Opening cash and cash equivalents given है क्वेश्चन में, दैट is तीन दो पाँच लाख रुपए, तो वो पाँच लाख यहाँ डालेंगे तो फाइव टेन आएगा, बट आंसर जो है वो आपका closing cash and cash equivalents देख लीजिए फाइव फिफ्टी है। चालीस हज़ार का कोई आइटम जो है वो मिस हो रहा है, या तो सम्स गलत है या तो कोई मिस हो रहा है, तो अपने क्या करेंगे, सबसे पहले आइटम्स को चेक करेंगे कि सही है या गलत, मतलब क्वेश्चन को ही। तो ये दस लाख चौदह उन्नीस चौबीस, चौबीस लाख पचास हज़ार सही है, ये साढ़े twelve lakh fifty plus ten, twelve lakh fifty plus ten plus four lakh eighty thousand plus चार लाख प्लस चार लाख प्लस सिक्सटी, छब्बीस लाख, ये भी करेक्ट है। इधर में ऐसे साइड जोड़ेंगे चार लाख सात लाख पचास हज़ार यानी ग्यारह लाख पचास हज़ार, बारह लाख पचास हज़ार, तीन पंद्रह लाख पचास हज़ार, उन्नीस पचास, इक्कीस पचास, तीन चौबीस पचास, ये भी करेक्ट है। तीन अस्सी और नौ बीस, तो ये हो गया thirteen lakh fifty thousand, thirteen lakh fifty thousand plus two eighty plus four lakh twenty thousand plus one forty plus four lakh ten thousand, ये भी सही है। तो इसका मतलब है कहीं ना कहीं अपने कोई मिस्टेक कर बैठे हैं, वो अब देखना पड़ेगा। सम्स करेक्ट है, सबसे पहले सम्स देखें। अब देख लेते हैं decrease in stock, increase in sundry debtors is application, decrease in stock is the source, decrease in trade payables. एक बार कैलकुलेशन देख लेते हैं अपने सॉल्यूशन का। तो ये 1,35,000 है और उससे आपको एड बैक करना है 20,000 और एड बैक करना है आपको 55,000, टोटल हो गया 2,10,000, ये सही है। और उसके साथ आपका, आ, 1 लाख, इसमें आपको क्या करना है, 20 20 कट गया ना, ये और ये कट जा रहा है, तो अल्टीमेटली 1 लाख माइनस करना है सिर्फ। तो माइनस करेंगे 1 लाख तो रिजल्ट आएगा 1,10,000। यहीं पे मिस्टेक था, कैलकुलेशन मिस्टेक मिल गया। देखो मैं सबसे पहले सम्स को चेक करने चला गया, लेकिन यहाँ पे कैलकुलेशन मिस्टेक था, 1,10,000 ये रिजल्ट आया। 1,10,000 से 45 लेस करेंगे तो 45,000 माइनस कर दीजिए तो ये 65,000 हो जाएगा, 40,000 का जो डिफरेंस था। 65 और पॉजिटिव 65, पॉजिटिव 65 नेगेटिव कट हो गया, 50,000 ये आपका रिजल्ट आ गया, तो इसको 50 बनाया जा सकता है। और इसमें ऐड कर दिए अपने 5 लैक्स, तो रिजल्टिंग फिगर 5,50,000। पूरा सम्स ही चेक हो गया दोबारा से, तो 5,50,000 ये जो है वो आपका closing cash and cash equivalents है। क्या है ये? Closing cash and cash equivalents, closing cash and cash equivalents 5,50,000। तो ये closing cash and cash equivalents 5,50,000 हो गया और आपका आंसर मैच कर गया। इसके रिलेटेड एक नोट देना पड़ेगा, आ, नोट लिखेंगे, answer would be different, answer would be different if interest on loan provided in the solution. However, due to lack of information, It is assumed that loan are interest free. इसके पहले वाले सम्स में एक, अ, जो अपने किए थे उसमें एक नोट लिखाना रह गया, मेरे को अभी ध्यान आया। कौन सा वाला जो हम लोग कर रहे थे ना, जिसका इफेक्ट नहीं डाले, क्वेश्चन नंबर देखना, ये वाला 14 का ये लास्ट लाइन आप देख लो एक बार। 14 का ये लास्ट लाइन क्या बोल रहा है, ठीक है। तो लास्ट लाइन का आप लिखोगे नोट, क्वेश्चन नंबर 14 का लास्ट के लिए नोट लिख रहे हो, क्वेश्चन नंबर 14 के लिए आप नोट लिख रहे हो। डेटर्स लिखेंगे no adjustments made, no adjustments made for debtors written off and adjusted, adjusted against provision for bad debts, provision for bad debts. Alternatively, alternatively adjustment may be done by passing following entry. देखो एडजस्टमेंट नहीं करना ज़्यादा बेटर है, वो मैंने किया है। Alternatively adjustment may be, may be done by passing following entry, और वो होता provision debtors account debited to provision for bad debts two lakh thirty thousand. So due to above entry क्या होता, due to above entry debtors will increase Debtors will increase by rupees two lakh thirty thousand as well as provision will also increase by rupees two lakh thirty thousand. और अल्टीमेटली ऑन ओवरऑल बोल सकते हैं, on overall there will be no effect on working capital, इसीलिए चेंजेस इन वर्किंग कैपिटल में से नहीं लेंगे। तो ये आज के क्लास में हो गया। अपने नेक्स्ट क्लास में क्या करेंगे और सम्स करना है, तो अभी जो कर चुके हैं उसकी भी बात कर लेते हैं और क्या बचा हुआ होमवर्क दे दें। 17 18 हो चुका है, 19 हो गया, स्टार लिमिटेड क्वेश्चन नंबर 20 नहीं करना है, ठीक है, प्रपोज डिविडेंड वाला सम है, नहीं करना है। 21 करना है, होमवर्क है। 22 करना है, 23 करना है। तो होमवर्क हो गया इस बार तीन सम्स, 23, 22 एंड 21। अभी और लग रहा है क्लास, तो ये तो जाएगा ही अगला क्लास, उसके बाद वाला क्लास में भी देखें क्या बचा हुआ है। एक, 24, 25, 26 और इधर का किया हुआ है। दो क्लास और लगना चाहिए टोटल ओवरऑल, अ, पूरा कंप्लीट करने के लिए। एक दो सम्स रह जाएगा तो रह जाएगा, बट ओवरऑल, अ, ऑलमोस्ट सभी सम्स हो जाएंगे हम लोग का। सो मिलते हैं अगले क्लास में। Till then thank you, take care.